हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सभी के? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हो आप सभी? स्ट्रीमिंग एक बार चेक कर लेते हैं हम कि स्ट्रीमिंग शुरू हुई है या नहीं हुई। गुड मॉर्निंग, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, सुप्रभात, सुप्रभात, सुप्रभात। कैसे हैं सभी के सभी, और कैसे चल रही है सभी की पढ़ाई, कैसे चल रहे हैं सभी के दिन, कैसे चल रहे हैं सभी की रातें, कैसे चल रही है पढ़ाई, क्या चल रहा है आजकल पढ़ाई में, क्या पढ़ रहे हो, कौन सा सब्जेक्ट, कौन सा टॉपिक, कहाँ तक पहुँच गए, रिवीजन कर रहे हो। जो 2023 के अंदर में एग्ज़ाम देने वाले हो उन्होंने रिवीजन शुरू कर दी है क्या, रिवीजन में कहाँ तक पहुँचे हो, सारी चीज़ें, ठीक है। तो दिन की शुरुआत, दुनिया की सबसे अच्छी दवा है जिम्मेदारी। एक बार पी लीजिए साहब, जिंदगी भर थकने नहीं देती। ये बात सच है। अगर इसको रियलिटी में देखा जाए तो अगर आप यूपीएससी को अपनी जिम्मेदारी समझेंगे तब ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में कभी भी ये जो क्वेश्चंस आते हैं ना कि मन नहीं लग रहा, मूड नहीं कर रहा, ये सब चीज़ें अपने आप क्या होंगी, ख़त्म हो जाएंगी। सेम दोस्तों लाइफ के अंदर में भी अगर आप क्या करेंगे, जिम्मेदार बनना शुरू करेंगे, जो आपके आसपास में चीज़ें हो रही हैं उनके प्रति आप जिम्मेदारी लेना शुरू करें। प्रॉब्लम ये होती है कि आप किसी भी चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आया है तो आप उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेंगे। आप में से ज़्यादातर लोग उसके लिए ब्लेम गेम शुरू कर देते हैं। अब ब्लेम गेम कैसे होते हैं? इंडियन सोसाइटी में सबसे बड़ा ब्लेम गेम होता है लक, कि हमारी तो किस्मत ही साथ नहीं दीजिए। दूसरा, अरे आपको पता नहीं है, जो ऐसे होते हैं कि अरे हमारे मेरिट से इतना रह गया, यहाँ से रह गया, इस तरीके से रह गया। चौथा, अरे इस बार का पेपर बड़ा टफ आया था। पांचवा, टाइम नहीं मिला मुझे इस बार, टाइम नहीं मिला, वरना तो कर दिया होता। नहीं मिला, ये सारे के सारे एट्रीब्यूट्स अगर लक को छोड़ दिया जाए, सब कुछ कहां पर है? आपके ऊपर है। तो आप अपने एफर्ट्स की जिम्मेदारी लीजिए, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए। रिजल्ट जो भी आता है, पास होते हो, फेल होते हो, अगर उसमें आपका एफर्ट पूरा नहीं है तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो ये बहुत, हाँ ठंड तो बहुत बढ़ गई है, बुरा हाल हो जाता है अब तो, ठीक है। तो जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जिम्मेदारी लेना सीखिए, चाहे वो यूपीएससी की हो, चाहे वो लाइफ की हो।
कल कितने घंटे पढ़े थे? Previous day how many number of hours, how many hours you have studied, how many hours, और आज का टारगेट कितना है? जो 2023 के अंदर में एग्जाम देने वाले हो प्रीलिम्स के अंदर में, वो भाई रिवीजन शुरू कर दो, अब डिले करने की ज़रूरत नहीं है, रिवीजन करना शुरू कर दो। स्टैटिक एंड किसका, करंट का बैलेंस बनाना शुरू कर दो। यही तो यूपीएससी है, स्टैटिक एंड करंट का बैलेंस बनाना ही यूपीएससी है। क्या ठीक है। कुणाल जी आप देखिए, स्ट्रेस कब होता है? जब ज़्यादातर परेशानी होती है कि हम जो हमारा काम है हम वो नहीं कर पाते, फिर उस कारण से वो परेशानी लगातार पाइल अप होती जाती है। मेरा सिंपल सा सॉल्यूशन है, अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा आप इधर उधर कुछ चीज़ें कर सकते हैं, कोई लाइट सब्जेक्ट उठा लीजिए जो ईजी लगता हो, या फिर कोई क्या करिए टेस्ट उठा लीजिए, टेस्ट उठा लीजिए और उसको अटेम्प्ट करिए, या फिर कोई ईजी सब्जेक्ट उठा लीजिए जिसको आप रिवाइज कर सकें एक दो दिन के अंदर में। जैसे आप उसको रिवाइज करेंगे ना, आपका कॉन्फिडेंस बनना शुरू हो। जैसे मैं आपको बताऊं, मेरी तैयारी के दौरान में मैं जब भी परेशान होता था कि मेरी तैयारी गड़बड़ चल रही है, मैं कैसे कर पाऊंगा, तो मैं पॉलिटी उठा लेता, क्योंकि पॉलिटी मेरे को बहुत ईजी लगती थी। अब जैसे ही मैं पॉलिटी क्या करता था, कंप्लीट करता था, मेरे को रिलैक्स होना शुरू हो जाता था। अच्छा हाँ चलो एक हिस्सा हो गया जिसके कारण में दस नंबर क्या हो गए मेरे पक्के हो गए, या दस क्वेश्चन पक्के हो गए। ठीक है, तो ये तरीका कर सकते हैं सारे के सारे लोग, प्लीज़ याद रखिएगा। वाह भाई वाह, तेईस घंटे किसका टारगेट है, वाह जी वाह। ठीक है, यही यही तो गेम है दरअसल। देखिए, अगर आपके पास में कंटेंट ना हो तो लिखने में परेशानी नहीं होती। मेंस की सबसे बड़ी चुनौती क्या है यूपीएससी के मेंस में? सबसे बड़ी परेशानी ये आती है कि आपके पास में दो सिचुएशन होंगी। एक टाइम पर आपके पास कंटेंट ही नहीं होगा कि इसका आंसर क्या लिखा जाए, और एक सिचुएशन ऐसी आएगी जहां पर आपके पास में कंटेंट भरपूर होगा तो वहां पर क्या लिखा जाए। तो ये वाली सिचुएशन जब आती है तो यहां पर आपको हेल्प करेगा प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, कॉन्टिन्यूस प्रैक्टिस आपको हेल्प करेगा कि आप उससे ये एनालाइज कर पाएंगे कि क्या नाम है, इस टॉपिक के अंदर में क्या लिखना है और क्या इसमें अवॉइड कर देना है। और हो सकता है आप ज़्यादातर प्रैक्टिस करने के कारण में फ्लो चार्ट, डायग्राम इनका यूज़ करने लग जाए, तो बहुत कम वर्ड्स के अंदर में ही आप अपने सारे आइडियाज़ और टॉपिक को क्या करें, ऐड कर पाएँ प्रैक्टिस के कारण। ठीक है, चलें चलें शुरू करते हैं। और आगे बढ़ते हैं। तो यही जिम्मेदारी लेना शुरू करिए। और आज के इम्पॉर्टेंट आर्टिकल है, आज कुछ भी आर्टिकल बहुत खास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फ्रैंकली बोल रहा हूँ। एक ये है बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड, आपको पता है कन्वेंशन है हमारे पास में सीबीडी की, जिसकी बात करते हैं। 1992 के अंदर में जब रियो समिट की बात की जाती है तो क्लाइमेट चेंज की तो बात की जाती है, साथ में दोस्तों वहाँ पर कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी उसके रिगार्डिंग भी हुआ था। उसकी कॉप फिफ्टीन यानी कि उसकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की जो मीटिंग हुई है, फिफ्टींथ मीटिंग हुई है, उसके अंदर में कुछ हिस्टोरिक डील्स हुई हैं, तो उनको देखेंगे। अब अगर आप देखें editorial वाले पेज में, एक पेज पर क्या है आपका, मेसी जी जीत गए हैं फुटबॉल। अभी रिसेंटली इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया की विमेन क्रिकेट टीम की सीरीज चल रही है। वास्तविकता में ये जितने भी लोग मेसी के लवर बने हुए, मैं किसी स्पोर्ट का विरोध नहीं कर रहा, लेकिन मेरा हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है, मैं उसकी बात करता हूं। सुनील छेत्री का मैच होगा देखने नहीं जाएंगे। अगर विमेन एथलीट का, मैं अगर मैं आपको छोटी सी बात करूं कि अभी जो दिव्यांगजन हैं वो क्रिकेट खेल रहे थे, महिला हॉकी टीम वो जीत कर आई है, उन सब के बारे में नहीं पता होगा, लेकिन क्योंकि पता है ये कल्चर बन गया है आज इस समय पर, पब में, डिस्क में, हर जगह पर वो चीज़ अवेलेबल थी, इसलिए सभी को क्या है वो मेसी, फ्रांस ये देखना था, ठीक है। तो वो पेज है editorial, उसको हम नहीं पढ़ेंगे। एक इसी से रिलेटेड है, वो हमने इसमें कंबाइन कर लिया है। एक आर्टिकल है शशि थरूर जी के द्वारा लिखा, वैसे पॉलिटिकल पर्सन के द्वारा आर्टिकल नहीं लेता हूं मैं, लेकिन इसके अंदर में इंडिया का फ्यूचर के अंदर में क्या पोजीशन रहने वाली है वो डिस्कस किया गया है, तो ये हम देखेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सीटीसी, कई सारी जॉब जो है परमानेंट से कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर जा रही हैं, तो उसका नुकसान क्या हो रहा है देश को, वो देखेंगे। पॉक्सो ऑलरेडी पढ़ा हुआ है हमने कि जो कंसेंसस के साथ में बने हुए सेक्सुअल रिलेशन है उनको कैसे पॉक्सो के द्वारा क्या किया जाता है, अंडर में उसको ले आया जाता है। जब से चंद्रचूड़ जी बने हैं तब से 6,844 केसेस को डिस्पोज किया है, उसको सॉल्व किया है। फिर उसके बाद में ये और तीन तीन क्या है उसके बाद में टेक्स्ट एंड कंटेक्स्ट है। और आप सभी मेरे को टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, Prashant Tiwari पीडीएफ नाम का टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलें, आप सभी के लिए जो 2024 की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए Batch 1 ये लॉन्च हो चुका है। 2 जनवरी से इसकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी, शाम को 6 बजे इसकी क्लासेस हुआ करेंगी। तो जो लोग 2024 के अंदर में अटेम्प्ट देना चाहते हैं और वो सोच रहे हैं कि उनको अब ज़रूरत है किसी कोचिंग की, तो ये सही समय, आप इसको डिले मत करिए। आप खुद सोचिए कि आपको 1.5 साल तो चाहिए चाहिए। अब अगर जनवरी से क्लासेस शुरू हो रही हैं तो जनवरी 2024 तक तो कितने, एक साल हो गया, एग्जाम 1.5 साल, तो यानी कि ये सबसे बेहतरीन समय होगा, आप इसको ज्वाइन करिए। लेकिन कोड क्या यूज़ करना है, PERT live code ही आप सभी को यूज़ करना है। चलते हैं सबसे पहला आर्टिकल देखते हैं, ठीक है। चले, आजकल, आज अब दरअसल ठंड के कारण में बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स होंगे जहाँ बच्चे बहुत कम आएंगे सेशन में, है ना? क्यों? क्योंकि ठंडी में सारे के सारे रजाई में पेल के सो रहे होते हैं। लेकिन मेरा ये कहना है कि जो ठंड है वो सबसे बेस्ट टाइम होता है आपकी पढ़ाई करने का। क्यों? क्योंकि गर्मी के कारण में आपकी एफिशिएंसी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। चिपचिपापन सा फील होना, इरिटेशन होना, वो सारी चीज़ें होती हैं। इसलिए मैं हमेशा मानता हूँ कि ठंड एक बहुत अच्छी चीज़ है जिस समय पर आप पढ़ाई ज़्यादा अच्छी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? पढ़ाई ज़्यादा अच्छी कर सकते हैं। तो कुछ फैक्ट्स आपके साथ डिस्कस करूंगा। मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल कहाँ पर है दोस्त? कहाँ पर है? कनाडा के अंदर में, है ना। वहां पर मीटिंग चल रही है, कॉप 15, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी, उसकी फिफ्टींथ मीटिंग चल रही है। किसकी चल रही है? बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड। किससे? बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड। उसके अंदर बहुत सारी चीजें क्या की गई हैं, डिस्कस की गई हैं। सबसे पहला एक चीज डिस्कस किया गया, उसको नोट कर लीजिएगा, thirty by thirty, thirty by thirty याद रख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर में ये चीज कहा गया है कि हमें वर्ल्ड के अंदर में वर्ल्ड की लैंड एंड वर्ल्ड के सी, यानी कि 30% वर्ल्ड के लैंड एंड सी को सेव करना है। कब तक? 2030 तक। ये प्लीज याद रखिएगा, थर्टी बाय थर्टी ये एग्रीमेंट है जो ये कहता है कि pledge to protect 30% of world's land and seas by 2030। ठीक है, तो याद रखिएगा सारी की सारी चीजें। तो मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं, कहां से डिस्कस कर रहे हैं हम, जो हम बात कर रहे हैं किस चीज की बात कर रहे हैं, सीबीडी की बात कर रहे हैं, कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी की बात कर रहे हैं। बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या? इस प्लेनेट के ऊपर में रहने वाले, क्या इस प्लेनेट के ऊपर में रहने वाले जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, चाहे वो क्या नाम है एनिमल हो, चाहे वो प्लांट हो, फंगाई हो, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, उन सभी की डाइवर्सिटी को क्या करना, बचा कर रखना। क्या करना? डाइवर्सिटी को बचा कर रखना, क्योंकि अगर डाइवर्सिटी खत्म होगी तो धीरे-धीरे अर्थ के ऊपर में जो लाइफ है वो भी क्या होगी, खत्म होगी। तो 1992 के अंदर में, जिसको हम रियो समिट बोलते हैं, वहां पर सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट चेंज की ही बात नहीं की गई, बल्कि यह भी कहा गया कि धीरे-धीरे ह्यूमन एक्शंस के कारण में या फिर एक्शंस ना लेने के कारण में धीरे-धीरे दोस्त क्या हो रही है, वर्ल्ड के अंदर में जो डाइवर्सिटी है बायोलॉजिकल स्फीयर में, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर में, वो भी क्या हो रही है, कम हो रही है। तो उसको भी हमें क्या करना पड़ेगा, प्रिजर्व करना पड़ेगा। और उसको प्रिजर्व करने के लिए यह कहा गया कि कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी इसको लेकर आते हैं। ये लीगली बाइंडिंग ट्रीटी है, प्लीज पॉइंट नोट कर लीजिए, क्या है ले, क्या है ये बाइंडिंग ट्रीटी है ये, ठीक है। और ये सेफगार्ड करने की बात करता है किस चीज को, वर्ल्ड वाइड बायोडाइवर्सिटी को ये क्या करेगा, सेफगार्ड करेगा, इकोसिस्टम को बचाएगा। तो याद रखिएगा कब आया, कौन से समिट के बाद में? 1992 के रियो समिट के बाद में एक और जो चीज निकल कर आती है, जैसे यूएनएफसीसी हम कहते हैं, किससे रिलेटेड? क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड। तो बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व करना, बायोडाइवर्सिटी को बचाना, वो चीज कहां से निकल के आई है? यहां से निकल कर आई है, ठीक है। हर दो साल पे मिलते हैं और टारगेट करते हैं कि हमें क्या-क्या चीजें करनी पड़ेंगी, ठीक है। सारी की सारी चीजें, कोरल रीफ आप इसके अंदर में है, वो भी लिविंग है, फंगाई, बैक्टीरिया, प्लांट्स, एनिमल, सारी चीज़ें, ह्यूमन, सारी चीज़ों को, उन सभी की बायोडाइवर्सिटी को क्या है, बचाना है, ठीक है। तो काफ़ी बातचीत के बाद में ये जो कॉप 15 के अंदर में सॉल्यूशन निकला है, थर्टी बाय थर्टी एक तो निकला है, ठीक है। और इसलिए निकला है क्योंकि ये चीज़ अभी देखने में आती है कि क्लाइमेट चेंज के कारण में ओशंस, जो वेजिटेशन है, ये सब चीज़ें धीरे धीरे क्या हो रही हैं, ख़त्म हो रही हैं, इनको नुकसान होता जा रहा है। इवन अगर देखा जाए तो वाइल्ड लाइफ पॉपुलेशन जो धीरे धीरे सिक्स से नाइन परसेंट ड्रॉप हो गई है अगर देखा जाए 1970 के बाद में, तो इनको प्रिजर्व करने की क्या है, ज़रूरत है। इसमें बहुत सारे एक्शन लिए गए। इवन इसके अंदर में पैसा कैसे प्रोवाइड किया जाएगा उसके ऊपर भी बात की गई। फंड बनाया जाएगा, फंड बनाने के बाद में उसके अंदर में क्या किया जाएगा, वो फंड डेवलप जो नेशन है वो पैसा प्रोवाइड कराएंगे उस फंड के अंदर में, और उस फंड को फिर यूज़ किया जाएगा किसके लिए, बायोडाइवर्सिटी को प्रिजर्व करने के लिए, ठीक है, ठीक है भाई। Different COP 15 versus COP 27, conference of parties वो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, यूएनएफसीसी, दोनों बहुत बड़ा फर्क है। 1992 के अंदर में, अरे इतने सिंपल से कॉन्सेप्ट पे उलझ रहे हो सबके सब। आपके घर में एक मम्मी है, एक पापा है, दोनों अलग अलग हैं, तो ऐसे ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। 1992 के अंदर में जो रियो अर्थ समिट आता है उसमें बहुत सारी चीजें सोची जाती हैं कि क्या-क्या करना पड़ेगा। तो एक इशू आता है, उनको लगता है क्लाइमेट चेंज हो रहा है, और वो क्यों हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन के कारण में हो रहा है। तो उसको रोकने के लिए एक फ्रेमवर्क, एक कन्वेंशन बनता है जिसकी हम बात करते हैं यूएनएफसीसी, है ना, United Nation framework conference of parties. यार इतनी छोटी छोटी बातों के लिए क्यों सीओपी, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, यानी कि जितने भी लोगों ने उस कन्वेंशन को साइन किया है वो पार्टीज हो गए उस कन्वेंशन के, और उनको एक साथ मिलना उसको, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ठीक है, ये बात है। तो ये हो गया क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड, उनकी बात कर रहे हैं, ग्रीन हाउस गैसेस को कम करने की बात कर रहे हैं। और उसके लिए जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जिन्होंने साइन किया, यानी कि जिन जिन पार्टीज ने इसको साइन किया इस एग्रीमेंट को, इस कन्वेंशन को, वो जब मिलते हैं तो उसको हम कॉप बोलते हैं। और इस वाले के तहत में इस बार जो हुई है ट्वेंटी सेवंथ हुई है, कहां पर, इजिप्ट के अंदर में।
रियो अर्थ समिट के अंडर में एक और चीज हुई कि बायोडाइवर्सिटी को भी नुकसान हो रहा है इस क्लाइमेट चेंज के कारण में, तो हमें बायोडाइवर्सिटी को भी बचाना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, छोटा सा एग्जाम्पल दूं, जितने प्रकार के पहले चिड़ियाएँ दिखती थी अब उतने प्रकार की चिड़िया नहीं दिख रही। जितने प्रकार के पहले हमें प्लांट्स के अंदर में डाइवर्सिटी देखने को मिलती थी अब वो हमें देखने को नहीं मिल रही है। जितने प्रकार के पहले माइक्रो ऑर्गेनिजम्स देखने को मिलते थे अब वो हमें देखने को नहीं मिल रहे। तो यानी कि इस बायोडाइवर्सिटी को हमें प्रिजर्व करना है, इसे बचाना है। तो उसके लिए क्या किया गया, कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी, ये चीज बना दी गई और हर दो साल में इसके लिए भी मिलने लग गए। तो यानी कि इनकी जो मीटिंग थी हर दो साल में इनके लिए मिल रहे थे। तो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कहां पर, मॉन्ट्रियल के अंदर में, कनाडा में, ये पंद्रहवीं बार मिले हैं, इसके लिए इसको कॉप फिफ्टीन बोला जा रहा है, कॉप फिफ्टीन बोला जा रहा है। तो कॉप फिफ्टीन के अंदर में ये बायोडाइवर्सिटी की बात करेंगे तो इन्होंने कहा कि ऑलमोस्ट देखा जाए तो 69% पॉपुलेशन के अंदर में हमें क्या है, डाइवर्सिटी के अंदर में हमें कमी देखने को मिलती है। ये चीज़ आपको पढ़ा रहा हूँ ना, ये देखिए आप वर्ल्ड वाइड के अंदर में आपको 69% ड्रॉप देखने को मिलता है वाइल्ड लाइफ पॉपुलेशन के अंदर में। तो इसको हमें क्या करना है, प्रिजर्व करना है। क्या करना है, इसको प्रिजर्व करना है। इसलिए हमें लैंड, ओशन, यहाँ पर जितनी भी स्पीशीज़ हैं उनको हमें क्या करना है, बचाना है, उनको प्रिजर्व करना है। क्या करना है, उनको प्रिजर्व करना है, ठीक है। तो प्लीज़ याद रखिएगा इसके अंदर में थर्टी बाय थर्टी ये इनिशिएटिव लिया गया है कि 2030 तक, क्या 2030 तक आपको 30% ऑफ लैंड एंड सी को प्रिजर्व करना है। क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। इंडिजिनस राइट, जो लोग रह रहे हैं उनके, क्योंकि फॉरेस्ट में रह रहे हैं, अब वहां पर आप ऐसा नहीं कर सकते कि बायोडाइवर्सिटी को अगर बचाना है तो आप उनको वहां से बाहर की तरफ कर दें। तो आप कहेंगे कि उनको बचाने के लिए, उनके रहने के लिए इंडिजिनस राइट की बात की गई, ठीक है। थर्टी बाय थर्टी प्लेज लिया गया, इंडिजिनस पीपल के राइट्स को प्रिजर्व करना है, जिस लैंड पर वो रह रहे हैं उसको इंश्योर करना है कि वहाँ से मास एविक्शन ना, उनको बाहर की तरफ ना निकाला जाए, एक और चीज़ हो गई। और साथ में फाइनेंस के ऊपर भी बात की गई, जहां पर डेवलप्ड जो रिच नेशन है वो क्या करेंगे, फंड देंगे, पैसा देंगे किसको, डेवलपिंग नेशन को। ये सारी की सारी चीज़ें बात करेंगे। डेवलपिंग नेशन को डायरेक्ट नहीं देंगे, एक ट्रस्ट फंड बनाया जाएगा, उसमें पैसा डालेंगे, क्या, और उसका फिर इस्तेमाल किया जाएगा। आई थिंक अब टॉपिक ये बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। क्लियर है? किसी को कोई डाउट इससे रिलेटेड? अब ठीक है, तो ये मीटिंग है और इंपॉर्टेंट है। अगर देखिए कॉप 27 से नहीं आएगा तो इससे क्वेश्चन आ सकता है। इसी के अंदर में आपने नागोया प्रोटोकॉल, एची प्रोटोकॉल, ये सारी चीज़ों की बात करी होगी, तो सीबीडी, ठीक है।
ठीक है, हर उसकी अलग अलग, हर उसकी अलग अलग कॉप होती हैं। अब जैसे मान के चलो आप कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज मतलब बोला जाता है, मान के चलो आज मैं जैसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, अगर मान के चलिए उसके 2015 में शुरू होता है वो, और उसको हम कहते हैं कि हर दो साल में मिलेंगे, तो उसकी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होगी। हर किसी के अलग अलग कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होती रहती है, ये याद करने की आवश्यकता आपको नहीं है। चलें तो नेक्स्ट आर्टिकल है आपका a role for India in a world wide web. देखिए बहुत थियोरेटिकल आर्टिकल है, ठीक क्या है, बहुत थियोरेटिकल आर्टिकल है, उसको बहुत ज़्यादा यहाँ से आप ये मत सोचने की कोशिश करिएगा कि आपको कोई फैक्ट मिलेंगे, बट हाँ इंडिया का फ्यूचर का प्रोस्पेक्टिव क्या है ये चीज़ देखने को मिलती है, ये चीज़ देखने को मिलती है। हाँ साइट्स को देख सकते हैं आप, ठीक है, माइग्रेटरी स्पीशीज़ को देख सकते हैं, इवन डेजर्टिफिकेशन से रिलेटेड जो कन्वेंशन है उसकी भी मीटिंग होती है, उसको भी कॉप बोलते हैं, ठीक है। चलें, ठीक है, तो अब ये चीज़ याद रखिएगा। अब हम बात कर रहे हैं इंडिया, भारत का फ्यूचर। तो भारत के फ्यूचर के बारे में जो हमारे मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स हैं एस जयशंकर जी, वो ये कहते हैं कि पूरा का पूरा जो फ्यूचर है वो भारत के साम भारत का होगा वर्ल्ड के अंदर में, और ऐसा होगा कि हम बायपोलर वर्ल्ड की बात नहीं करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि हर किसी के इक्वल स्टेक हो। देखिए एक चीज समझिएगा, इंडिया अगर अलग अलग स्फीयर की बात की जाए, सबसे पहले इकोनॉमी की बात की जाए तो हम फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी का टारगेट ले रहे हैं। क्या ले रहे हैं? फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी का हम टारगेट ले रहे हैं, है ना। तो अगर हम इसको अचीव करेंगे तो उसमें शशि थरूर जी ने एक चीज ऐड कर दी है, नो डाउट हम सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने वाले हैं, यहाँ पर सबसे बड़ी पॉपुलेशन होने वाली है। साथ में हमें यह भी इंश्योर करना पड़ेगा जो हमारी इकोनॉमी में ग्रोथ हो रही है वो इक्विटेबल हो, वो ऐसा ना हो कि जो डिवाइड है वो क्या है, ज्यादा हो जाए, यानी कि वेल्थ का कंसंट्रेशन सिर्फ कुछ सेक्शन ऑफ पीपल के पास में ना हो। पहली बात तो मैं आपको फिर सारी चीजें आपको बता रहा हूं कि वर्ल्ड के अंदर में भारत के इस फ्यूचर के अंदर में क्या जगह रहेगी, वर्ल्ड में भारत की फ्यूचर में क्या जगह रहेगी। तो अगर इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो ये कहा जा रहा है कि भारत विश्व के अंदर में सबसे बड़ी जनसंख्या वाला देश होने वाला है, यानी कि भारत सबसे बड़ा एक मार्केट होने वाला है। अब अगर मार्केट होने वाले हैं तो इसका मतलब क्या है कि विश्व के अंदर में भारत की बहुत ज़्यादा वैल्यू होने वाली है। तो इसलिए मार्केट होने के साथ साथ में इकोनॉमिक डेवलपमेंट होने के साथ में ये इंश्योर करना कि जो भी हमारी डेवलपमेंट है वो क्या हो, इक्विटेबल हो, वो ऐसा ना हो। भैया क्या यूनो का मतलब क्या कहना चाह रहे हो, यूएनओ मैं समझा नहीं, कहां से कहां से क्या पूछ रहे हो भाई, ठीक है।
ठीक है, तो बताओ तो सही पूरी की पूरी फुल फॉर्म, बार बार आप कमेंट कर रहे हो लेकिन बताओ तो सही, यूएनओ मुझे समझ ही नहीं आ रहा क्या कह रहे हो, कहां पर मैंने यूएनओ का जिक्र किया है। ठीक है, दूसरा अगर देखा जाए कल्चरल एस्पेक्ट में देखा जाए, कल्चरल एस्पेक्ट में तो भी वर्ल्ड के अंदर में भारत क्या करने वाला है, सभी को लीड करने वाला है। ठीक है, ठीक। तीसरा अगर देखा जाए, अगर आप आर्म फोर्सेस के लेवल पर देखें तो भी धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं, हमारे पास इंडिजिनस टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, हम फोर्स के लेवल पर भी वर्ल्ड को लीड कर रहे हैं। भारत की तरक्की ये इंश्योर करेगी कि वर्ल्ड मल्टीपोलर वर्ल्ड रहे। जैसे क्या हुआ था, यूनिपोलर वर्ल्ड क्या होता है, एक सेक्शन यूएस हो गया, एक तरफ रशिया हो गया, वर्ल्ड इसके अंदर में डिवाइड हो गया था। अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, ठीक है, अब धीरे धीरे क्या हो रहा है कि वर्ल्ड ये है चाइना एंड यूएसए, इन दोनों के बीच में डिवाइड होने की कोशिश कर रहा है। तो उसके अंदर में इंडिया एक बहुत अच्छा एक सॉफ्ट पावर के रूप में आगे उभर सकता है, जो दूसरे नेशंस को क्या है, दूसरा ऑप्शन भी दे सकता है। क्या दे सकता है, दूसरा ऑप्शन भी दे सकता है, जहां पर दूसरी कंट्रीज भारत की तरफ भी जा सकती हैं। तीसरी चीज क्लाइमेट चेंज। वर्ल्ड के लिए सबसे बड़ी समस्या इस समय पर क्या होने वाली है, क्लाइमेट चेंज। तो वहां पर भी भारत क्या है, वर्ल्ड को लीड कर सकता है। ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर में डिस्कस करी है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर में डिस्कस करी है। यही सब कुछ इसके अंदर में कहा गया कि अगर देखा जाए, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने बोला कि इंडिया वर्ल्ड के अंदर में क्या करेगा, वर्ल्ड को स्टेबलाइज करने के अंदर में कई सारे जो डिफरेंसेस हैं कंट्रीज के बीच में, for example Russia and US के बीच में इस समय पर क्या चल रहा है, एक बहुत बड़ा डिफरेंस चल रहा है, एक गैप है। तो उस गैप को फुल करने की कोशिश कौन करेगा, इंडिया कर सकता है। जब वर्ल्ड के अंदर में हमें एक चीज देखने को मिलती है कि बहुत सारी परेशानियां चल रही हैं, तो वहां पर इंडिया एक ऑप्टिमिस्टिक रोल लेकर आ सकता है। इंडिया वहां पर ग्लोबल इकोनॉमी के अंदर में एक पॉजिटिव रूप में कंट्रीब्यूट कर सकता है। अगर पॉलिटिकल टर्म के अंदर में देखा जाए तो वर्ल्ड को डीपोलराइज कर सकता है। क्या है, डीपोलराइज कर सकता है। पोलराइज का मतलब क्या, मैंने ऑलरेडी बताया कि वर्ल्ड को दो हिस्सों में बांट दिया गया, एक तरफ में रशिया, एक तरफ में यूएस। अब रशिया की जगह कौन लिया जा रहा है, चाइना लिया जा रहा है। तो ये पोलराइज हो रहे हैं ना, दो पोल के अंदर में डिवाइड होता जा रहा है वर्ल्ड। तो उसके अंदर में भारत अगर आगे आता है तो वर्ल्ड को डीपोलराइज करने में क्या करेगा, हेल्प करेगा। यही सब चीजें इसके अंदर में डिस्कस की गई हैं। तो इंडिया के पास में फ्यूचर में क्यों इतनी खास बात है, देखिए दो प्रकार की पावर होती है, एक होती है हार्ड पावर जहां पर अपने फोर्स का यूज करते हो आप, फोर्स का, जैसे मान के चलो सामने वाले को आप कुछ अपना काम करवाना चाहते हो, गुर्दी पकड़ ली कि भाई कर, वो हो गया हार्ड पावर, यानी कि आपने ताकत के थ्रू उसको करवाया। और एक होता है soft power, emotional, cultural, heritage, ऐसे किसी लिंक के कारण में आप उसको करें, मतलब भाई कर दे, बहन कर दे, देख तो मैं तेरा क्या मैं गर्लफ्रेंड नहीं हूँ, मैं तेरे बॉयफ्रेंड नहीं हूँ क्या, तू कर दे ये काम, वो यानी कि सॉफ्ट पावर। तो ऐसे इंडिया के रेस्पेक्ट में अगर देखा जाए, वर्ल्ड के अंदर में हार्ड पावर जो यूएस है वो सैंक्शंस के माध्यम से, फोर्स के माध्यम से, आर्मी के माध्यम से चीज़ों को कराने की कोशिश करता है। लेकिन इंडिया के सॉफ्ट रिलेशन यानी कि सॉफ्ट पावर के रूप में हम बहुत सारे एस्पेक्ट देखते हैं। जैसे कल आपने देखा होगा कतर के अंदर में जो फाइनल हुआ, आप वहां पर आपने दीपिका पादुकोण जी को देखा होगा, है ना। ये भारत के सॉफ्ट पावर को आगे लेकर जाता है, सॉफ्ट पावर को आगे की तरफ बढ़ाता है, सॉफ्ट पावर को दर्शाता है। मान के चलिए किसी दूसरे नेशन के साथ में हमारे कल्चरल रिलेशन है, तो अगर हम कोई वहां से काम करवाना चाहते हैं तो क्या है, वहां पर हम अपने उस कल्चर का हवाला दे सकते हैं। साउथ कोरिया के साथ में कोई रिलेशन बनाने हैं तो साउथ कोरिया को कह सकते हैं देखो हमारे यहाँ के जो राजा राम और माता सीता थी उनसे आपके हेरिटेज वहाँ पर जुड़ते हैं, तो ये समझो ये कल्चरल रिलेशन है, यानी कि सॉफ्ट पावर हो गया, ठीक है। ये डिफरेंसेस है। तो मैं इन शॉर्ट आपसे बात कर रहा था इंडिया के बारे में, ठीक है, इंडिया के बारे में बात कर रहा था, ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच की बात करता। ऑप्टिमिस्टिक क्यों? पूरा का पूरा वर्ल्ड इस समय पर पेसिमिस्टिक अप्रोच लेकर बैठा हुआ है। पेसिमिस्टिक अप्रोच का मतलब क्या, वहां पर क्या कि वर्ल्ड इस समय पर हर कोई ये कह रहा है रिसेशन आने वाला है, हर कोई समय पर वर्ल्ड वॉर हो जाएगी, हर समय इस समय पर क्या कह रहे हैं ग्लोबल, क्या नाम है, वहां पर ग्लोबल वार्मिंग से विश्व तबाह हो जाएगा, सारी चीजें। वहां पर भारत जो है एक ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच लेकर आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल जैसे क्या कह रहा है, नो डाउट वर्ल्ड के अंदर में रिसेशन है, आने वाले समय में हो भी सकता है, लेकिन उसके बीच में भारत की जीडीपी क्या है, ग्रो कर रही है। भारत के अंदर में जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो लगातार क्या हो रही है, ग्रो हो रही है, यानी कि ऑप्टिमिस्टिक यानी कि अच्छी आशावादी अप्रोच लेकर भारत वर्ल्ड के अंदर में लेकर आ रहा है। समझ रहे हो? पहली बात, एक वर्ल्ड के अंदर में नेगेटिव अप्रोच है कि ये यार गड़बड़ चल रहा है सारी चीजें, उसके बीच में भारत, जैसे आपको मैंने ऑलरेडी बताया जी ट्वेंटी का लोगो क्या कह रहा है, जी ट्वेंटी का लोगो यही कह रहा है ना कि वर्ल्ड के अंदर में बहुत सिचुएशन खराब चल रही है, लेकिन जैसे लोटस कीचड़ में निकल कर आता है, ऑप्टिमिस्टिक आशावादी होना कि भारत एक आशावादी वर्ल्ड को एक लीडर के रूप में नजर आ रहा है। दूसरा अगर देखा जाए वर्ल्ड के अंदर में इकोनॉमिकल पर्सपेक्टिव हमने देख लिया, ठीक है। अगर आप क्लाइमेट के लेवल पर देखें तो भी कई सारे लोग कह रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। भारत ये कह रहा है कोई बात नहीं, लाइफ शुरू करो, पंचामृत शुरू करो, लोगों के लाइफस्टाइल में चेंज करो, इंटरनेशनल सोलर अलायंस शुरू करो, रिन्यूएबल एनर्जी का यूज करना शुरू करो, एनर्जी को यूज की जो डिमांड है उसको कम करना शुरू करो। यानी कि धीरे-धीरे भारत वर्ल्ड के अंदर में क्लाइमेट चेंज के अंदर में भी लीड करने की कोशिश कर रहा है। तीसरे लेवल पर अगर देखा जाए तो रशिया से डायरेक्ट कोई बात कर रहा था क्या? नहीं कर रहा था। वहां पर मोदी जी ये कहते हैं कि ये एरा वॉर का नहीं है। अगर देखा जाए यूएस के आंख में आंख डालकर कोई ये कह रहा था क्या कि भाई साहब आप ये good terrorism and bad terrorism वाला कॉन्सेप्ट क्या करिए, खत्म करिए। वहां पर इंडिया ये कहता है कि भाई साहब ये good terrorism and bad terrorism नहीं चलेगा। यानी कि जो पोलर वर्ल्ड है उसके अंदर में अदर कंट्रीज को जो वैल्यू करती हैं सॉफ्ट पावर को, जो कल्चरल इन चीजों को वैल्यू करती है, उनके लिए क्या है, इंडिया एक दूसरा ऑप्शन के रूप में उभर रहा है। और भी चीजों में ऐड करते जाइए। अगर आप देखेंगे स्पेस के अंदर में वॉर चल रही है। क्या चल रहा है? रशिया कह रहा है कि हम जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, देखिए इंटरनेशनल जो सोलर स्पेस स्टेशन, मतलब सोलर अलायंस कह रहा हूं, इंटरनेशनल जो स्पेस स्टेशन है वो अभी कोलैबोरेशन के अंदर में रशिया, कनाडा, यूरोप सभी मिलकर काम कर रहे हैं। अब यहां पर भी हर कोई अपना अपना लड़ाई झगड़ा शुरू कर चुके हैं। रशिया कह रहा है हम अपना खुद का बनाएंगे, चाइना कह रहा है हम अपना खुद का बनाएंगे, यूएसए कह रहा है हम अपना खुद का बनाएंगे। अब यहां पर भारत अगर ये कहता है कि हम भी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाएंगे, तो ज्यादातर चांसेस आपको पता है ये होंगे कि इनको ज्वाइन करने की बजाय लोग इनको ज्वाइन करेंगे भारत को। क्यों? क्योंकि भारत एक सॉफ्ट पावर है वर्ल्ड के अंदर में। हमारा क्रिकेट, हमारे स्पोर्ट, हमारा बॉलीवुड, हमारे कल्चरल रिलेशन, हमारे क्या नाम है और भी बहुत सारी चीजें क्या करती हैं, ये कनेक्ट करती हैं वर्ल्ड को अपने साथ में। अब जैसे छोटा सा एग्जाम्पल, ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया, नाविक। लोग जीपीएस यूज कर रहे हैं, चाइना का नेविगेशन यूज कर रहे हैं, इन सबकी जगह पे हर कोई अच्छे तरीके से चाहेगा अगर भारत नाविक को डेवलप कर ले, क्या करे, नाविक को डेवलप कर ले। इवन दोस्तों आप सभी जानते होंगे कई सारे देश तो यूपीआई को भी आगे बढ़ाने की बात कर रहे हैं। यहां से यहां पे आपको ये चीज समझ में आ रही है, इन शॉर्ट जो मैं आपके साथ डिस्कस ये करने की कोशिश कर रहा हूं, पूरा क्रक्स क्या निकल कर आ रहा है कि फ्यूचर जो है भारत की तरफ देख रहा है और भारत की बात को हर कोई सुन भी रहे हैं। ये भी चीज समझिए कि भारत का इतना इंपॉर्टेंट रोल है कि इस समय पर वर्ल्ड भारत को बहुत ही क्या नाम है ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच से देख रहा है और भारत भी उस लीड को यानी कि उस टारगेट की तरफ में आगे बढ़ रहा है। ये सारी की सारी चीजें इसके अंदर में कही गई हैं। ठीक है, इकोनॉमिक पावर तो आप कहेंगे ही, इकोनॉमिक पावर तो आप कहेंगे ही, क्योंकि भैया सबसे बड़ी मार्केट भारत होने वाला है। यूएसए के लिए इंडिया क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि उसको पता है एक तरफ चाइना से तो उसकी बन नहीं रही है और दूसरा क्या है, भारत है। अगर भारत से नहीं बनेगी तो इतनी बड़ी मार्केट उसके हाथ से चली जाएगी, इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट। देखिए एक और चीज समझिएगा, यूएसए के अंदर में ऑलरेडी डेवलपमेंट हो चुका है, वहां पर इंटरेस्ट रेट इतने ज्यादा हाई नहीं है कि वहां पर इन्वेस्टमेंट करके वहां के जो ट्रेडर हैं, वहां के जो लोग हैं, वो प्रॉफिट कमा सके। इसलिए इनको काफी समय से क्या है, डेवलपिंग नेशन में क्या करना होता है, इन्वेस्ट करना होता है। तो भारत एक बहुत बड़ी इमर्जिंग इकोनॉमी है, क्योंकि भारत चीन को पीछे छोड़ने वाला है। अब आपको सोचिए, 50 से 60 देशों को मिला दिया जाए, उतनी ज्यादा आबादी सिर्फ भारत के अंदर में है। कौन कंपनी नहीं चाहेगी भारत के अंदर में आके इन्वेस्ट करना और यहां पर ट्रेड करना। तो ये भारत की पावर है आने वाले समय के अंदर में, ठीक है, क्लियर है। तो ये इससे ज्यादा और कुछ पढ़ने की जरूरत आप सभी को इसमें नहीं है, ये टॉपिक इतना ही है। बट, अ, ये आने वाले समय में देखा जाए, देखिए वर्ल्ड के अंदर में देखा जाए, रशिया चाइना जहां पर है वहां पर हम नेगोशिएट कर रहे हैं, जहां पर चीन के साथ बात करनी है हम चीन के साथ वहां पर बात कर रहे हैं, जहां पर यूएसए के साथ बात करनी है वहां पर बात कर रहे हैं। यानी कि अगर देखा जाए जब वर्ल्ड एक सेक्शन में डिवाइडेड, हम हर जगह इंगेज कर रहे हैं। हम ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ यूएसए से बात कर रहे हैं, क्वाड के अंदर बात कर रहे हैं, ब्रिक्स से बैठकर बात कर रहे हैं, हम रशिया के साथ भी मीटिंग कर रहे हैं, सारी चीजें कर रहे हैं। इससे पता चलता है कि वर्ल्ड को बायपोलर होने से विश्व के अंदर में भारत क्या है, बचा सकता है। ठीक है, चलें, बस इससे ज्यादा और कुछ करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आर्टिकल है the cost to the country just for saving in CTC. बहुत अच्छा एक आर्टिकल है, मतलब अगर इसको समझना, cost to the company, CTC का मतलब क्या होता है, कॉस्ट टू द कंपनी। अब ये चीज समझिएगा, बहुत अच्छा आर्टिकल शुरू किया इन्होंने, बहुत अच्छे तरीके से लिखा, ठीक है। हाँ, कोविड वैक्सीन कह सकते हैं, अफ्रीका के अंदर में भारत के रिश्ते कल्चरल रिलेशन बहुत अच्छे हैं, ये चीज़ समझिएगा, भारत के कल्चरल रिलेशन बहुत अच्छे हैं अफ्रीका के अंदर में। और आने वाले समय में अगर हम उसको, हाँ, क्या नाम है, कॉन्सेप्चुलाइज कर ले जाते हैं, उसको हम आगे की तरफ ले जाते हैं, तो बहुत अच्छी चीज़ होने वाली है, ठीक है। CTC cost to the company, company आपको कितना पैसा दे रही है, यानी कि कंपनी को कितना कॉस्ट लगती है आपको एम्प्लॉय करने के लिए, आपको जॉब देने के लिए, ठीक है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। Page number 6 GS paper 3, इसको इन्होंने बहुत शानदार तरीके से ऐसे लिखा कि भारत के अंदर में एक ट्रेंड चल रहा है कि कंपनी की कॉस्ट को कैसे कम किया जाए। क्या कंपनी की कॉस्ट को कैसे कम किया जाए, पहली बात, ठीक है, ठीक है, चलो हो गया।
ये लो, ठीक है, चले, ठीक है। तो अब मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था कि कंपनी की कॉस्ट को कैसे कम किया जाए। ये बहुत बड़ा ट्रेंड चल रहा है। अब उस ट्रेंड के अंदर में इन्होंने धीरे धीरे जाते जाते कहां पर चले गए, गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर में गए। बहुत अच्छा एक आर्टिकल है। इन्होंने शुरू किया कि अगर पीरियोडिक लेबर जो हम फोर्स सर्वे अगर देखते हैं उसको हम देखें 2021 का, तो ये पता चलता है कि 100 मिलियन लोग ऐसे हैं जो कैजुअल वर्कर हैं और 50 मिलियन ऐसे वर्कर हैं जो सैलरीड है बट उन, बट उनका कोई भी रिटर्न जॉब कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। क्या है? रिटर्न जॉब कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। ये चीज़ यहां पर समझ में आती है। यानी कि बहुत सारे लोग इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं, बहुत सारे लोग बिना कोई फिक्स्ड कॉन्ट्रैक्ट के काम कर रहे हैं। यानी कि यहां से एक और चीज समझ में आती है, उनके जो वेजेस हैं, जो सैलरी उनको मिल रही है वो क्या है, जो मिनिमम नंबर ऑफ वेजेस होते हैं, जो मिनिमम अमाउंट ऑफ वेजेस उससे कम मिल रही है। ये चीज समझिएगा। प्लस में इन्होंने एक और चीज देखी, गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटीज को भी देखा कि गवर्नमेंट ओन्ड एंटिटीज जिनको हम पब्लिक एंटरप्राइजेस बोलते हैं, वहां पर जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स, जो कैजुअल वर्कर है, उनका जो शेयर है लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। अगर देखा जाए तो 2015-16 के अंदर में कितने थे, 2011-12 के अंदर में देखा जाए तो 17% ऐसे वर्कर थे जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर थे, कैजुअल वर्कर थे। 2015-16 में ये 19% हो गए। और 2020-21 में देखा जाए तो कितने हो गए हैं आपके, कितने हो गए, 37% हो गए। यानी कि गवर्नमेंट एंटिटीज के अंदर में कॉन्ट्रैक्ट वर्कर, कैजुअल वर्कर्स लगातार क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं। अब वो क्यों हो रहे हैं, उसके पीछे रीजन समझिए। ज्यादातर कंपनीज को यह रहता है कि उनको सीटीसी कम करना है, कॉस्ट टू द कंपनी वो क्या है, कम करना है। अब उसको कम करने के लिए वो परमानेंट एंड रेगुलर एम्प्लॉयमेंट नहीं चाहते हैं, क्योंकि उसके अंदर में काफी प्रकार की कॉस्ट होती है, जैसे हायरिंग कॉस्ट होती है। अगर आप गवर्नमेंट की एंटिटीज की बात करें तो वहां पर एग्जाम कंडक्ट कराने की कॉस्ट होती है, वहां पर प्रोसेस करने की कॉस्ट होती है, बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के कॉस्ट होते हैं। तो वो क्या करते हैं, इसकी जगह पर वो मूव करना शुरू कर रहे हैं ट्रेडिशनल जो परमानेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज है उसकी तरफ से किस कैजुअल एंड कॉन्ट्रैक्ट। तो दो बेनिफिट है, एक क्योंकि ये वर्ल्ड वाइड एक प्रूवन नोशन है कि जो वेजेस होते हैं वो परमानेंट वाले से क्या होते हैं, कम होते हैं, पहली बात तो। दूसरी चीज, जब आप किसी को कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हो तो भी ये चीज देखने को मिलती है कि जो भी आपके हिसाब से आप दे रहे हो वो उससे कम ही वहां पर एम्प्लॉयज को दे रहा होगा। फॉर एग्जांपल, आपने कॉन्ट्रैक्ट दे दिया किसको, सफाई कर्मचारियों के लिए किसी कंपनी को, आप पर पर्सन हजार रुपए पर डे का दे रहे हो, तो बाय डिफॉल्ट क्योंकि वो कॉन्ट्रैक्ट पर रख रहा है तो वो क्या करेगा, कुछ हिस्सा अपना कटौती करेगा, तो वो पचास रुपए अपने पास में रखे ले रहा है, क्योंकि आपने मिनिमम वेजेस के हिसाब से हंड्रेड थाउजेंड रुपीज दिए कि मिनिमम वेजेस इतने मिलने चाहिए, लेकिन वो इतना कम करके यहां पर दे रहा है। तो अल्टीमेटली इससे नुकसान क्यों हो रहा है, इतनी बातें क्यों कर रहे हो, इतना बोल बच्चन क्यों कर रहे हो? तो वो ये कह रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ वेजेस को सप्रेस करने से ऐसा नहीं हो रहा कि कंपनी के बेनिफिट हो रहा है, लेकिन एज ए नेशन भारत को नुकसान हो रहा है। अरे ये कैसे? क्योंकि लोगों के पास में पैसा कम आ रहा है, उसके कारण में दोस्त स्पेंडिंग भी कम हो रही है। दूसरा, कई जगह पर यह देखा गया spending specifically education and health facilities में कम हो रही है। इसमें एजुकेशन एंड हेल्थ फैसिलिटीज में कम हो रही है, और इसके कारण में जो हम बात करते हैं किसकी, ह्यूमन कैपिटल की, उसके अंदर में क्या हो रही है, कटौती आ रही है, उसके अंदर में कमी आ रही है। तो यानी कि आप अगर ये कहते हो कि आप कंपनीज के अंदर में कंपनीज की कॉस्ट को कम कर रहे हो, तो अल्टीमेटली नुकसान पूरे देश को हो रहा है। यही पूरे के पूरे इस आर्टिकल में डिस्कस किया गया है। अगर आप देखेंगे तो क्या कह रहे हैं, अगर आप पढ़ने की, इसको पढ़ने की कोशिश करो तो ये क्या कह रहे हैं कि cost to the country just for saving in CTC, यानी कि सिर्फ सीटीसी को बचाने के लिए कंट्री को कितना ज्यादा इसका नुकसान हो रहा है, ये चीज समझिए। ठीक है, तो यही चीजें इसके अंदर में डिस्कस की गई हैं कि अगर आप पीरियोडिक लेबर सर्वे के अंदर में उसकी फोर्स की देखें, अगर आप पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे की रिपोर्ट को देखें तो भारत के अंदर में 100 मिलियन कैजुअल वर्कर है और 50 मिलियन सैलरीड वर्कर हैं जिनके पास है कोई फिक्स कॉन्ट्रैक्ट नहीं है रिटर्न। इससे पता चलता है कि 150 मिलियन कॉन्ट्रैक्ट वर्कर है, जिसको हम अगर परसेंटेज में निकालें तो 30% हमारे लेबर फोर्स का हिस्सा यहां पर काम कर रहा है। एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज का अगर डाटा देखें तो भारत के अंदर में जो इंडस्ट्रियल एम्प्लॉयमेंट है या फिर मान के चलिए गवर्नमेंट के अंदर में जो एम्प्लॉयमेंट है, उनके अंदर में भी क्या आती है, क्या होती है, कमी आने लगी है। धीरे धीरे हमें कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स वहां पे ज्यादा नजर आ रहे हैं। तो इससे परेशानी क्या हो रही है, कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयमेंट की तरफ आप जब जा रहे हो, स्पेशली अगर हम गवर्नमेंट की बात करें या फिर प्राइवेट एंटिटीज की ही बात करें, इंडस्ट्रीज की ही बात करें, वहां पर हर जगह पर वो कॉस्ट कम हो रही है। किसके अंदर में? आपके कंपनी जो आप पैसा देना है उसमें तो कमी आ रही है, लेकिन अल्टीमेटली ये नुकसान देश को कर रहे हैं। इसके कई सारे रीजन आप कह सकते हैं, जैसे फ्रीलांसिंग, गिग इकोनॉमी, यहां पर आप देख सकते हैं मून लाइटनिंग का वाला कॉन्सेप्ट आ गया, बहुत सारी चीजें आप इसके साथ लिंक कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि कंपनी अब ट्रेडिशनल जो परमानेंट अप्रोच होती थी, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूं, दिल्ली के अंदर में टीचर्स की वैकेंसी होती है ना, गवर्नमेंट टीचर की, और दो प्रकार के टीचर होते हैं, एक गेस्ट टीचर होते हैं एंड एक परमानेंट टीचर होते हैं। ठीक है, गवर्नमेंट का अगर जवाब आप सुनेंगे तो उनको मान के चलो हजार परमानेंट वैकेंसी यानी कि परमानेंट टीचर्स की जरूरत है, तो वो हजार परमानेंट टीचर्स क्या है, हायर नहीं करेंगे, वो हायर करेंगे गेस्ट टीचर्स। 950 गेस्ट टीचर हायर करेंगे, 50 परमानेंट टीचर हायर करेंगे। उसके पीछे रीजन क्या है? क्योंकि जो कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर होते हैं उनको पर डे के हिसाब से सैलरी मिलती है, पर डे के हिसाब से सैलरी मिलती है। यानी कि अगर मान के चलिए आप जिस दिन नहीं गए उस दिन की, उस डे की आपको सैलरी नहीं मिलेगी। कोई पेंशन जो आप ऑलरेडी हमने देखा इसके अंदर में क्या करना पड़ता है, गवर्नमेंट को भी क्या करना पड़ता है, कंट्रीब्यूट करना पड़ता है, वो नहीं, कोई पीएफ नहीं, कोई मेडिकल फैसिलिटीज नहीं, कुछ भी नहीं। अब जो परमानेंट है, महीना तीस दिन का है, उनकी सैलरी फिक्स है, चाहे उस महीने में पच्चीस दिन की छुट्टी पड़ जाए, लेकिन उनको सैलरी कितनी मिलेगी, सैलरी उनकी फिक्स जो है उनको मिलेगी पचास हजार साठ हजार। लेकिन अगर कॉन्ट्रेक्चुअल वर्कर है, गेस्ट टीचर है, तो अगर वो पांच दिन, क्योंकि पच्चीस दिन ऑफिशियल अगर छुट्टी है, मान के चलो त्योहार आ गए, तो वो पांच दिन अगर स्कूल जाएंगे तो पांच दिन की उनको पेमेंट मिलेगी। सेम एज इट इज अगर आप और भी चीजों की बात करें, जैसे प्राइवेट एंटिटीज की बात करते हैं, इंडस्ट्रीज की बात करते हैं, तो इंडस्ट्रीज के अंदर में क्या होता है, वो ये कहते हैं कि भाई साहब आप हमारे परमानेंट एम्प्लॉय हो, तीस दिन के लिए आपको जॉब मिलेगी, और जॉब मिलेगी उसमें आपको चार दिन की हम छुट्टी देते हैं, दो दिन आप कैजुअल छुट्टी ले सकते हो, चार दो छह छुट्टी ले सकते हो आप। लेकिन अगर मान के चलिए वो कॉन्ट्रैक्ट और कैजुअल वर्कर को अगर रखते हैं और वो ये कहते हैं कि भाई साहब मेरा ये प्रोजेक्ट है, और इस प्रोजेक्ट के लिए आपको हम पैसे देंगे, तो आपको सोचिए उस कॉस्ट की कितनी कमी आ जाती है। ठीक है, <clears throat> ठीक है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें इवांका ये सेकंड है ऑप्शन, इस पे हम नहीं जाते। ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी के ऊपर में कभी भी इन सब चीजों से बात नहीं करी जा सकती है। ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी की अगर बात आएगी तो आप अगर साइकोलॉजी के हिसाब से जाओगे तो फिर आप यहां पर तो ये भी आप देखने की बात करो ना कि जो परमानेंट हैं वहां पर ज्यादा चांसेस हैं उनके कैजुअल होने के, इन, वो सारी चीजें, तो मतलब आप इन सब चीजों पे मत जाइए, वो चीजें इरेशनल चीजें हैं, वो these are political debates, just mere political debates, ठीक है। उसके ऊपर में बात नहीं करनी चाहिए अपने को। अपने को जो काम है हमें उस पर बात करनी है कि इशू क्या है, हम इशू की बात कर रहे हैं। तो इशू ये है कि धीरे धीरे हमें ये ट्रेंड नजर आ रहा है कि लोग कैजुअल एंड कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज को ज्यादा ढूंढ रहे हैं, जिसके कारण में क्या होगा, उनकी जो कॉस्ट है कंपनी को वो कम होगी। तो सिर्फ कंपनी को कॉस्ट कम करने के लिए, कंपनी का पैसा बचाने के लिए अल्टीमेटली देश को नुकसान हो रहा है। अब वो ये चीज समझनी पड़ेगी कैसे हो रहा है। अब यहां से समझने की कोशिश करिएगा, यहां से समझने की कोशिश करिए कि अगर आप यहां पर देखेंगे तो जो स्पेंडिंग है, क्योंकि वेजेस कम है तो स्पेंडिंग कम होती है, स्पेंडिंग डायरेक्टली लिंक्ड है आपके जीडीपी से। आपके हेल्थ फैसिलिटीज के अंदर में जो स्पेंडिंग है, प्रूवन डाटा है, फैक्ट है, वो क्या है, कम हो रहे हैं। आपके एजुकेशन की स्पेंडिंग जो है वो क्या हो रहा है, डाटा प्रूवन है, कम हो रहे हैं। और ये अल्टीमेटली मिलाकर किस पे डिपेंड करते हैं, ह्यूमन कैपिटल, और उसके अंदर में भी कमी आती है। और ह्यूमन कैपिटल डायरेक्टली क्या करेगा, इंपैक्ट करेगा आपके कंट्री की जीडीपी को, कंट्री की ग्रोथ को। ठीक है, क्लियर है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ठीक है, तो आई थिंक आप सभी के सभी इस टॉपिक को समझ चुके होंगे। ठीक है, जो टॉपिक आज मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं समझ पा रहे होगे आप सभी के सभी, है ना? ठीक है, क्लियर है ये इशू सभी को? ठीक है, सारी की सारी सॉल्यूशन देखिए, इस समय पर प्रेजेंट टाइम पर ये चीज़ बहुत बड़ी परेशानी देखी जा रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट के लेवल पर भी हम हर चीज़ को इसको एक तरीके से कोशिश कर रहे हैं कि उसी तरफ कन्वर्ट कर दें कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर सारी जॉब्स को, सारी जॉब्स को धीरे धीरे। अब उसके मैं नाम नहीं लेना चाहता, बहुत सारी जॉब हैं जिनको हम धीरे धीरे कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर कन्वर्ट करते जा रहे हैं। तो उससे परेशानी ये होगी, अब परेशानी क्या क्या हो सकती है इनसे? परेशानी एक तो ये होगी जो ऑलरेडी हमने स्पेंडिंग स्पेंडिंग वाला देखा, अकाउंटेबिलिटी कम आती है।
मेरे को पर डे की सैलरी मिल रही है, मैं ना जाऊं तो मुझे क्या फर्क पड़ रहा है, जाऊं तो भी क्या फर्क पड़ रहा है। तो मैं अगर ना जाऊं यानी कि अकाउंटेबिलिटी, इसके अंदर में भी कमी आती है। एफिशिएंसी, नो नो डाउट कई सारे लोग ये कहते हैं कि पर डे का हिसाब किताब होता है इसलिए एफिशिएंटली वो काम करते हैं हर दिन का, बट लॉन्गर रन के अंदर में देखकर देखा जाता है तो एफिशिएंसी के अंदर में भी कमी आती है, एफिशिएंसी के अंदर में भी कमी आती है, ठीक है, ठीक है, क्लियर। तो ये बहुत बड़ा एक इशू है, ठीक है। अगर देखिए हिनाता जी, हम बात ही नहीं कर रहे कंपनी के पर्सपेक्टिव से, बिल्कुल सही, कंपनी के जो हायरिंग कर रहे हैं वो तो उनका काम है कि भाई साहब अपने कॉस्ट को कम करना, ठीक है, क्या होगा, कॉस्ट को कम करना। लेकिन हम दूसरा पर्सपेक्टिव भी देख रहे हैं। देखिए मैं आपको काफ़ी समय से बताता रहता हूं कि इंडियन इकोनॉमी एक कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी है। क्या है? कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी है। और भारत के अंदर में जब तक आप कंजम्पशन इंक्रीज नहीं करोगे आपकी जीडीपी कभी भी इंक्रीज नहीं करेगी। और कंजम्पशन बेस्ड इकोनॉमी का मतलब ये हो गया कि जितना ज़्यादा आप लोगों के पास हाथ में पैसा दोगे, अब पैसा आप खाली तो बांट नहीं सकते, आप क्या कर सकते हो, जॉब प्रोवाइड करा के दे सकते हो। अब जॉब प्रोवाइड, अब आप समझिएगा, जॉब प्रोवाइड आप परमानेंट इसलिए नहीं करना चाहोगे क्योंकि परमानेंट के कारण में आपको बहुत सारा पैसा देना पड़ेगा। आप क्या करोगे, हर दो से तीन साल के लिए जॉब दे दो, जिसके कारण में कंजम्पशन दो से तीन साल के लिए इंक्रीज हो जाए। क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए। क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगी। फिर अगले दो तीन साल के लिए फ्रेश बैच को दे दो, फिर अगले दो तीन साल के लिए फ्रेश बैच को दे दो। बट जो ये पीछे की तरफ जा रहा है इसको भी हमें समझना पड़ेगा। इसके कारण में ह्यूमन कैपिटल कितना ज्यादा वेस्ट हो रहा है, कितना ज्यादा ह्यूमन कैपिटल इसके कारण में हमारे सोसाइटी के अंदर में कंट्रीब्यूट नहीं कर पा रहा है, और जो हम बार बार कहते हैं पॉपुलेशन डिविडेंड ग्रोथ, हम उसको यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इस चीज़ को करिएगा। नहीं, कभी भी पूरी तरीके से ख़त्म नहीं होगी, फिर गवर्नमेंट काम ही कैसे करेगी, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। और डिमांड कहाँ से क्रिएट होगी हिनाता जी? डिमांड के लिए कौन सा ऐसा इंसान है जिसके पास में पैसा है और वो डिमांड ना करे, और कौन सा ऐसा इंसान है जिसके पास में डिमांड है लेकिन उसका पैसा ही नहीं तो डिमांड कहां से फुलफिल करेगा? तो यही चीज समझिएगा, इसी चीज को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये आर्टिकल बहुत सिंपल और सोबर तरीके से लिखा गया। इस आर्टिकल को समझा रहे हैं कि कॉस्ट टू द कंपनी को अगर कम करने की बात की जाए तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस नेशनल लेवल पर, कंट्री के लेवल पर हमें और ज़्यादा देखने को मिलेंगे, भले ही वो अभी देखने को ना मिले, आगे लॉन्गर रन में हमें देखने को मिलेंगे, ठीक है, ठीक है, हमें देखने को मिलेंगे। बेनिफिट है, बिल्कुल बेनिफिट है। सबसे पहले तो आपका कॉस्ट बचेगी, और अगर कॉस्ट बचेगी तो दूसरा आपका क्या है, आप ये कहोगे कि भाई जितने दिन का उनको काम करने का पैसा मिल रहा है उससे अकाउंटेबिलिटी आएगी। प्राइवेट के अंदर में और गवर्नमेंट में यही तो फर्क कहा जाता है ना कि प्राइवेट के अंदर में क्या है, जब वो जॉब सिक्योरिटी वाला नोशन नहीं होता तो वो ज़्यादा एफिशिएंटली काम कर पाएंगे। अब ज़्यादा एफिशिएंटली अगर वो काम करेंगे तो वहां से क्या चीज़ नजर आती है कि वो अकाउंटेबिलिटी उतनी ज़्यादा रखेंगे, वहां पर सारी चीज़ें करेंगे, ठीक है, ठीक है।
ठीक है। <laughs> गवर्नमेंट टैक्स कम कर ही नहीं सकती दोस्त, गवर्नमेंट के भी खर्चे हैं। गवर्नमेंट ने जो टैक्स जब कोविड के दौरान में नहीं कम किया तो आपको लगता है कि नॉर्मल सिचुएशन में गवर्नमेंट टैक्स कम कर पाएगी? नहीं करेगी, कभी भी नहीं करेगी, ठीक है। तो आई थिंक आप सभी को ये टॉपिक, ठीक है, क्लियर है, और इससे ज़्यादा इसके अंदर पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैंने आपको समझा दिया कि इसके कारण में आने वाले समय में भले ही आपकी कंपनीज की प्रॉफिट हो रहा हो, लेकिन अल्टीमेटली क्या होगा, ये क्या होगा, स्पेंडिंग को कम करेगा। उसके कारण में क्या होगा, एडुकेट हेल्थ केयर को वो नहीं कर पाएंगे, फिर फैमिली मेम्बर्स को नहीं दे पाएंगे, और उससे क्या होगा, भारत के पूरे के पूरे जो कंट्री के ह्यूमन कैपिटल है उसके ऊपर में फर्क पड़ेगा। ऐसे ही दोस्तों कोई भी स्किल डेवलपमेंट के अंदर में इन्वेस्ट नहीं करना चाहता। यहाँ पर कॉन्ट्रेक्चुअल वर्कर को कैसे लेबर की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज किया जाए उसके ऊपर में काम नहीं कर रहा। मोराल लो होगा, इंटरेस्ट नहीं होंगे क्वालिटी वर्क देने के अंदर में, जिससे हमारी एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिवनेस भी कम होगी, सारी की सारी चीज़ें कम होंगी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक। तो आई थिंक ये टॉपिक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। नेक्स्ट है आपका पॉक्सो, ऑलरेडी पढ़ा हुआ टॉपिक है। पॉक्सो एक्ट क्या है, 2012 में आया गया एक एक्ट था, और ये कहा गया कि जो 18 साल से कम उम्र के लोग हैं, क्या है, जो 18 साल से, क्या, जो 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, कितने, 18 ईयर से कम एज के बच्चे हैं, उनका अगर कोई सेक्सुअल असॉल्ट अगर करता है, सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन अगर करता है, तो उनको बचाने की क्या है, ज़रूरत है, और इसलिए हम क्या करेंगे, इस एक्ट को लेकर आते हैं। अब दरअसल हमने बहुत सारे क्या है, ठीक है, हमने बहुत सारे आर्टिकल पढ़े हैं कि बहुत सारे इंसिडेंसेस ऐसे देखने को मिल रहे हैं कि बच्चों को अरेस्ट कर लिया जा रहा है, इवन कंसेंसुअल सेक्सुअल सेक्सुअल रिलेशन के बाद में, यानी कि कंसेंट के साथ में अगर सेक्सुअल रिलेशन बनाए जाएं तो उसके अंदर में उनको अरेस्ट कर लिया जा रहा है। जैसा हमने ट्राइबल इलाके में देखा, ट्राइबल इलाके में क्योंकि क्या है, ट्राइबल इलाके में क्योंकि क्योंकि कई सारे एरियाज ऐसे हैं जहां पर 18 साल से कम उम्र में शादी हो जाती है। अब वो क्या करते हैं, प्रेगनेंसी होती है, क्योंकि प्रेगनेंसी के बाद में उनको गवर्नमेंट की फैसिलिटीज लेनी है, तो वो क्या करेंगे, वहां पर जाके हॉस्पिटल में जाएंगे। अब एज जैसी पता चलती है कि एज कम है तो उनको क्या करना पड़ता है, पुलिस को इन्फॉर्म करना पड़ता है। ये एक एस्पेक्ट है, सारा का सारा ट्राइबल ही नहीं है, और भी चीजें करेंगे, ठीक है। पुलिस को क्या करना होता है, इन्फॉर्म करना पड़ता है, तुरंत बॉय जो है वो अरेस्ट हो जाता है। और उसके बाद में कई सारे केसेस चलते रहते हैं, कई सारे हाई कोर्ट ऐसे हैं जहां पर वो कहते हैं कि भैया कंसेंसुअल अगर रिलेशन है तो क्या किया जाए, उसको वापस रिस्टोर कर देना चाहिए। सेम ऐसे ही कई सारे बच्चे वर्ड बच्चे के यूज करना गलत है, अडल्ट को हम कहें, कई सारे अडल्ट जो प्यूबर्टी की एज को अचीव कर चुके हैं और कंसेंट के साथ में सेक्सुअल रिलेशन में आते हैं, लेकिन बाय डिफॉल्ट उस रिलेशन के अंदर में जो फैमिली है गर्ल की वो कंप्लेन करती है, गर्ल को विक्टिम मान लिया जाता है, बॉय को जो प्रेडेटर है जिसने ये किया है वो मान लिया जाता है और उसके कारण में अरेस्ट हो जाते हैं। लड़की अगर ये कहती है कि मैं घर नहीं जाऊंगी तो उसको सुधार गृह भेज दिया जाता है और लड़के के ऊपर में तो केस चलता ही रहता है। तो इन सब चीज़ों से मिलाकर ये चीज़ हमें देखने को मिलती है कि हमें कंसेंसुअल कंसेंट के साथ में जो सेक्सुअल रिलेशन है उसको रिकॉग्नाइज करने की जरूरत है। फर्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमें सोसाइटी की रियलिटी को भी क्या है समझने की जरूरत है कि हाँ एक एज के बाद में सेक्सुअल रिलेशन कंसेंट के साथ में हो रहा है, बिल्कुल बात सही है। और उसके अंदर में अगर हम ब्लैंकेट बैन अगर लगा देंगे तो क्या होगा, ये क्या होगा, बहुत सारे ऐसे सेक्शन हैं जहां पर क्या होगा उनको अरेस्ट होना पड़ेगा। तो ये एक तो पहला सॉल्यूशन ये बता रहे हैं कि जो एज है इसको अमेंड करके हम 16 साल कर सकते हैं, यानी कि जो कंसेंट की एज है उसको हम क्या कर सकते हैं, 16 साल कर सकते हैं। दूसरा सॉल्यूशन अवेयरनेस, ना सिर्फ ट्राइबल एरिया बल्कि रूरल एंड अर्बन एरिया में भी sexual relation, sexual education, sex education, इसके बारे में हमें अवेयरनेस फैलानी पड़ेगी, ठीक है। तो ये सारा का सारा अल्टीमेट सॉल्यूशन यहां से निकल कर आ रहा है, ठीक है। हाँ, लेकिन ये चीज देखिए ना, अगर किसी का, किसी ने 17 साल की उम्र में शादी कर ली, वो इलीगल है। अब उसके बाद में वो कह रहे हैं कि मैं कंसेंट के साथ हम दोनों रह रहे हैं, लेकिन उनके ऊपर में पॉक्सो वाला एक्ट लग गया। पॉक्सो, पॉक्सो ज्यादा हीन, मतलब क्या नाम है, स्ट्रिंजेंट है। पॉक्सो वाला एक्ट लगेगा क्योंकि एज कम है। ये नहीं लगेगा कि क्या नाम है उन्होंने कम एज में शादी करी है। उनके ऊपर में एक चीज समझिएगा, एक है कम एज में शादी करना, चाइल्ड मैरिज, वो अलग है, लेकिन उनके ऊपर में पॉक्सो के ऊपर में अगर अरेस्ट कर लिया जाता है तो ये ज्यादा क्या है, है बहुत ज्यादा, क्या नाम है, आप समझिए कि ज्यादा टीडियस है और ज्यादा इसके अंदर में केसेस के अंदर में प्रावधान है, स्ट्रिक्ट है। तो इसके कारण में और ज्यादा इश्यूज उनको बेल मिलने में, उनको और ज्यादा सॉल्यूशन की तरफ में जाने में ये सारी की सारी चीजें परेशानी रहती हैं।
मेहुला, मेलुहा जी, आप शायद गांव से जुड़े नहीं हैं, बहुत सारे गांवों में अभी भी बाल मैरिज होती है, अभी भी बाल विवाह बहुत सारे जगह पर होता है। वो बात अलग है कि हम इस चीज़ को कहते हैं, लेकिन अभी भी है, रियलिटी है, और प्रैक्टिकलिटी को हमें रियलिटी को कभी भी नहीं भूलना चाहिए। रियलिटी है इंडिया के अंदर में। तो इन शॉर्ट अभी हम क्या बात कर रहे हैं, अभी हम क्या बात कर रहे हैं कि हमें ब्लैंकेट बैन नहीं लगाना पड़ेगा, हमें ये रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा कि सेक्सुअल रिलेशन एक रियलिटी है अडल्ट एज के अंदर में, ठीक है, ठीक है। हाँ, बहुत सारे केसेस आए हैं, ठीक है, बहुत सारे केसेस आए हैं जिसके अंदर में, जैसे आपको देखा होगा केरल के अंदर में क्या हुआ, लड़का लड़की रिलेशन में है कंसेंट के साथ में, एक की शायद सत्रह एज थी, एक की शायद अट्ठारह एज पूरी होने वाली थी, और उसके बाद में कंसेंट के साथ में रिलेशन में थे, और लड़की के पेरेंट्स ने ये एफआईआर कर दी, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एफआईआर के बाद में फिर क्या होगा, पुलिस को एक्ट करना पड़ता है। उन्होंने कंप्लेंट कर दी कि एक लड़का है, वो लड़की को क्या कर रहा है, सेक्सुअली असॉल्ट कर रहा है। क्या कर रहा है, असॉल्ट कर रहा है, सेक्सुअली एक्सप्लॉइट कर रहा है। पुलिस गई, लड़के को अरेस्ट कर लिया। अब लड़की क्या है, वो होगी प्रेग्नेंट। क्या होगी, प्रेग्नेंट। वो जाती है हाई कोर्ट के अंदर में, और जब वो हाई कोर्ट के अंदर में जाती है तब तक उनकी जी जो लीगली एज है वो भी क्रॉस हो जाती है, यानी कि पॉक्सो वाली एज भी क्रॉस हो जाती है। तो वहां पर हाई कोर्ट ये कहते हैं कि अब हमें, क्योंकि ये गलत था और लड़की वहां पर कहती है कि मैं अपने मन से यानी कि कंसेंट से सेक्सुअल रिलेशन में हूं अपने इस पार्टनर के साथ में, तो यहां पर असॉल्ट की तो बात आई ही नहीं। चीज समझिए, असॉल्ट का मतलब क्या, कि आप फोर्सफुल किसी के साथ में सेक्सुअल रिलेशन बना रहे हैं, फोर्सफुल, आप किसी का असॉल्ट कर रहे हैं, किसी को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। लेकिन अगर वो कंसेंट के साथ में कर रहे हैं और एक्ट को आप यूज, मिसयूज कर रहे हो किसी के पेरेंट या कोई चीज, तो ये गलत है। और इसी कारण से वो सजेशन ये दे रहे हैं कि एक तो कंसेंट की एज को कम कर देना चाहिए, सोलह साल कर देना चाहिए। दूसरा, हमें एक्ट के अंदर में रिकॉग्नाइज करना चाहिए कंसेंशुअल सेक्स, यानी कि कंसेंट के द्वारा किए गए सेक्स को, ठीक है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें। तो ब्लैंकेट बैन का मतलब क्या कि एक तरीके से आपने सभी के ऊपर में बैन लगा दिया कि अट्ठारह साल से कम एज में कहीं पर भी हमें अगर कोई सेक्सुअल रिलेशन मिलेगा या देखने को मिलेगा तो हम उसको यही समझेंगे कि ये क्या है, असॉल्ट ही है, सेक्सुअली एक्सप्लॉइट ही किया जा रहा है। हम वो चांस, उस पॉसिबिलिटी को क्या करते हैं, अवॉइड कर देते हैं कि दो पर्सन के बीच में कंसेंट के साथ में भी सेक्सुअल रिलेशन हो सकता है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। अब यहां से एक और समस्या आती है, एथिकल भी आ जाता है मामला, एथिक्स। हो सकता है एज सिक्सटीन करना सही है, लेकिन अगर पेरेंट्स के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो क्या ये सही है, कैसे सही है, क्यों सही है? एथिकल कंसर्न। एक तरफ सोसाइटी, आप सो कॉल्ड, सो कॉल्ड मैंने वर्ड यूज किया, सो कॉल्ड सोसाइटी की बात कर रहे हो कि सोसाइटी के अंदर में इस चीज को अलाउ नहीं करना चाहिए, बट ट्रस्ट मी सोसाइटी के अंदर में इस चीज को अलाउ नहीं करना चाहिए। रादर देन इससे इंपॉर्टेंट ये है जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं आप वहां पर अवेयरनेस फैलाइए। आप फोर्सफुल, समझिए इस चीज को, आप फोर्सफुल लेवल पर अगर किसी चीज को रोकने की कोशिश करोगे तो वहां पर वो चीज तो होगी ही होगी, एंड बहुत ज्यादा चांसेस हैं उसके अनसेफ होने के, उस रिलेशन के अनसेफ होने के, उस सेक्सुअल जो रिलेशन बना है उसके अनसेफ होने के। बल्कि अगर आप स्कूल लेवल से बच्चों को सेक्सुअल रिलेशन के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में अवेयर अगर करते हो, एजुकेशन प्रोवाइड करते हो, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं एक अवेयर सिटीजन या अवेयर पर्सन बेटर डिसीजन ले सकता है। मैं ये नहीं कह रहा बहुत इंपॉर्टेंटली ये होगा ही होगा, होगा ही होगा, नहीं, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। क्या है? चांसेस हैं, ठीक है, ठीक है। आफ्टर मैरिज जो असॉल्ट है वो dowry act, domestic violence act उसके अंदर में आएगा। और जो अभी वाला असॉल्ट हम बात कर रहे हैं, हम पॉक्सो की बात कर रहे हैं, यानी कि चाइल्ड के साथ में किया गया असॉल्ट, चाइल्ड के साथ में किया गया सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, ये चीज। प्लस में इसके पीछे एक और आधार बताया जा रहा है कि जनरली अभी जो जितने भी ट्रेंड देखे गए हैं वहां पर हमें 16 एज नजर आती है किस चीज के लिए? कंसेंट देने के लिए। हमें ये चीज नजर आती है कि 16 एज तक मैक्सिमम जो लोग हैं वो क्या है, अवेयर हो चुके हैं। मैक्सिमम लोगों के अंदर में जो क्या नहीं कहते हैं ना कि मैच्योरिटी, वो 16 एज तक आ चुकी है, और इसलिए अब एज के कंसेंट के जो एज है उसको 16 इयर्स हमें कर देना चाहिए। लेकिन इसका मतलब एक और बहुत बड़ी परेशानी है, अगर आप 16 इयर्स कर दोगे तो क्या इसका मतलब ये है कि 16 से 18 साल के बच्चों के साथ में सेक्सुअल असॉल्ट नहीं हो सकता? क्या इसका मतलब ये है कि 16 से 18 साल के बच्चे को सेक्सुअली एक्सप्लॉइट नहीं किया जा सकता? किया जा सकता है। तो आपको यह भी प्रिजर्व करना पड़ेगा, अगर आप कंसेंट की एज 16 कर रहे हो, बट ये भी इंश्योर करना पड़ेगा साथ में कि 16 से 18 साल के बच्चे, 16 से 18 साल के बच्चे, इनके जो राइट्स हैं उनको भी कैसे प्रिजर्व किया जाए, उनको भी कैसे इंश्योर किया जाए। ठीक है, क्लियर? ठीक है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें आई थिंक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है। ठीक है, किसी को भी कोई डाउट इससे रिलेटेड? ठीक है, ठीक है, चले।
तो यही सारी की सारी चीज़ें, तो लास्ट में वही कहने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, कि पॉक्सो का जो, जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या ऑब्जेक्टिव है, चिल्ड्रन को प्रिपेयर, प्रिजर्व करना, प्रोटेक्ट करना जो 18 साल से कम है, किससे, सेक्सुअल अब्यूज से, ठीक है। और ये बहुत अच्छा प्रोविजन है, लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा इसके अंदर में, एज को कम करना। डाटा हम देखते हैं, अगर आप डाटा देखेंगे एनफोल्ड प्रोएक्टिव हेल्थ ट्रस्ट की तरफ देखेंगे तो रोमांटिक केसेस बोला गया इनको, जो आपके सेक्सुअल रिलेशन 18 साल से कम उम्र के बने हैं, ठीक है, उनको रोमांटिक केसेस बोला गया, जहां पर रिलेशनशिप कंसेंशुअल रहा, कंसेंट के साथ में रहा, गर्ल्स के अकॉर्डिंग, उनके फैमिली मेंबर के अकॉर्डिंग और कोर्ट के अकॉर्डिंग, जो कंसेंट के साथ रिलेशन बनाया गया, रोमांटिक केसेस देखा गया। तो रोमांटिक केसेस यानी कि आप समझिए पॉक्सो के अंदर में जितने भी केसेस रजिस्टर हुए हैं उसमें से 24.3% केसेस क्या है, रोमांटिक केसेस है। रोमांटिक केसेस कौन से, वो केसेस जहां पर गर्ल का या उनके फैमिली का या फिर कोर्ट का क्या है, उनके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो रिलेशन क्या है, कंसेंट के द्वारा स्थापित हुआ है। और अगर एक और चीज देखी जाए, आसाम, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल में सबसे ज्यादा केसेस हमें देखने को मिलते हैं पॉक्सो के जो रजिस्टर होते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो रोमांटिक केसेस इनको कहा गया है, तो प्लीज इन सब चीज़ों को याद रखिएगा। तो वही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि गर्ल को एज ए विक्टिम, और उसके बाद में उनको क्या है, ये कहा जाता है कि भाई साहब आपकी अब कोई बात नहीं, अब आप विक्टिम हो, आपको क्या है सुधार गृह में भेज दिया जाएगा अगर वो घर जाने से मना करते हैं। और अगर क्राइम को देखा जाए 92% केसेस जो पॉक्सो के अंदर में होते हैं वो क्या है, पेंडिंग है। अब आप ये सोचिए, अब आप ये सोचिए, आप कह रहे हैं क्या हो गया, क्या परेशानी होगी। यहाँ से परेशानी ये है कि मान के चलिए रिलेशन क्या है, कंसेंट के साथ में है, लेकिन एक बार आप पॉक्सो के साथ में क्या हो गए, अरेस्ट हो गए। अब क्योंकि 92% केसेस क्या है, डिस्पोजेबल ही नहीं हुए, डिस्पोज ही नहीं हुए, वो चल ही रहे हैं लगातार। तो आप सोचिए आप को बेल कैसे मिलेगी, आप ये कैसे प्रूव करोगे कि हाँ ये वाला जो केस है ये कंसेंट वाला केस है। तो ये चीज़ हमें समझनी पड़ेगी, लोगों को अवेयर करना पड़ेगा उनकी हेल्थ के बारे में, उनके रिलेशनशिप के बारे में, उनकी डिग्निटी के बारे में, स्किल्स, एटीट्यूड, ये सारी चीज़ें हमें इन्फॉर्म करनी पड़ेंगी, नॉलेज गैप को फिल करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें हमें करनी पड़ेंगी, ठीक है। अल्टीमेट सॉल्यूशन ये है। तो पॉक्सो कब 2012 में शुरू किया गया था, इसलिए किया गया था कि चिल्ड्रन को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है सेक्सुअल असॉल्ट से, सेक्सुअल हरासमेंट से एंड पोर्नोग्राफी से, ठीक है, क्लियर। और साथ में साथ में क्या करना है, स्पेशल कोर्ट भी बनाए जाएंगे ट्रायल के लिए, ठीक है। 2019 के अंदर में इसके अंदर में अमेंडमेंट किया गया और इसके अंदर में कोशिश की गई है और ज़्यादा लोगों को क्या दिया जाए, पनिशमेंट दी जाए, ठीक है। जेंडर न्यूट्रल लॉ बनाया गया इसको, 18 साल से ऊपर कम के जितने भी लोग हैं उन्हें बच्चा ही ट्रीट किया जाएगा, ठीक है।
ठीक है, यही तो परेशानी है ना, यही तो चीज हम डिस्कस कर रहे हैं दोस्त कि कंसेंट के साथ वो कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन क्या है, किसी ने कंप्लेन कर दी, किसी ने क्या करी, कंप्लेन कर दी, उनके पेरेंट्स ने, लड़की के पेरेंट्स ने कंप्लेन कर दी कि ये जो पर्सन है, लड़की ये कह रही है मेरा कंसेंट के साथ हो रहा है, लेकिन पेरेंट ये कह रहे हैं ये क्या है, पॉक्सो के अंडर में। अब जैसे ही पॉक्सो के अंदर में उनके पास में कंप्लेंट आती है पुलिस के पास में, तो उनके ऊपर में एक्ट के द्वारा यह जिम्मेदारी है कि उन्हें तुरंत क्या करना पड़ेगा, अरेस्ट करना पड़ेगा। अब उसके बाद में आप कोर्ट में प्रूव करिए कि ये कंसेंट के साथ में था या नहीं था। अब कोर्ट की अभी हमने बात देखी कि भाई साहब 92% केसेस तो क्या है अभी पेंडिंग ही है, तो कितना डिले हो जाता है, कितना डिले हो जाता है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है, चले चले हो गया क्लियर, तो चले नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है पेंडेंसी ऑफ केसेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, वैसे इसमें भी कोई फैक्ट नहीं है, लेकिन एक एनालिटिकल पर्सपेक्टिव से अगर देखा जाए तो अच्छा आर्टिकल है। आर्टिकल क्या है, आप सभी जानते हैं, अभी रिसेंटली राज्यसभा के अंदर में बातचीत हो रही थी, तो किरण रिजिजू जी कहते हैं कि इतने लाख ऑफ केसेस क्या है पेंडिंग पड़े हैं, और उसके बाद में भी दो इतने बड़े बड़े वेकेशन लिए जाते हैं जुडिशरी के द्वारा, एक विंटर वेकेशन, एक समर वेकेशन, और हर वेकेशन के अंदर में कोई ना कोई वेकेशनल बेंच बनती थी। लेकिन इस बार तो क्या हुआ है, सीजीआई साहब ने कहा है कि कोई भी वेकेशनल बेंच नहीं बनेगी, और इतने सारे केसेस क्या है पेंडिंग है, इतने सारे केसेस क्या है पेंडिंग है, यानी कि justice delayed means justice denied, यानी कि जस्टिस इतना डिले ना हो जाए कि सामने वाले इंसान को ये लगा कि जस्टिस उनको मिला ही नहीं है। तो बर्डन, कल ही हमने देखा था कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बहुत ज्यादा क्या है बर्डन है। अब इसका सॉल्यूशन हमेशा ये नहीं हो सकता कि जजेस को बढ़ा दिया जाए, नंबर बढ़ा दिया जाए, बहुत सारी चीजें हो सकती है। आप कल ही हमने इसके सॉल्यूशन देखे थे कि आप रिटायर्ड जजेस को अपॉइंट कर सकते हो, हाई कोर्ट के अंदर में जजेस की एज इंक्रीज कर सकते हो, सारी की सारी चीज़ें आप कर सकते हो। तो ये एक नंबर देख रहे हैं कि जब से चंद्रचूड़ जी आए हैं तब से 6844 केसेस क्या हुए हैं, क्लियर किए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और आप सभी जानते हैं कि चंद्रचूड़ जी ने तो ये कहा था 9 नवंबर को आए ना, अभी 9 नवंबर से आप देखेंगे अभी आज 20 दिसंबर है, और वहां तक कितने केसेस, 6844 केसेस क्या हुए हैं, क्लियर किए गए हैं। वो बात अलग है, इसी बीच के अंदर में 5898 केसेस दोबारा से फाइल भी हो चुके हैं नए, लेकिन इतने केसेस को क्या किया गया, क्लियर किया गया है, ठीक है। और आप सभी को पता होगा कि जो 13 बेंचेस हैं उसके अंदर में उन्होंने कहा था कि हर दिन 10 केसेस लेने हैं बेल एंड ट्रांसफर से रिलेटेड, जिसके कारण में जल्द से जल्द हम जो हमारे ऊपर में बैकलॉग है उसको हम क्या करेंगे, कम करेंगे, उसको हम क्या करेंगे, कम करेंगे, धीरे धीरे बैकलॉग को कम करना है। तो यहां से इशू क्या निकल कर आ रहा है, इशू ये निकल कर आ रहा है जुडिशरी के अंदर में केसेस की पेंडेंसी, केसेस का पेंडेंट रहना, ये सबसे बड़ा सीरियस कंसर्न है। क्यों? क्योंकि natural justice system, justice delayed means justice denied, justice denied. तो हमें इसको क्या करना है, सॉल्व करना है, इस परेशानी को सॉल्व करना है। अब सॉल्व करने के लिए हमें सॉल्यूशन देखना पड़ेगा, यानी कि रिफॉर्म्स देखने पड़ेंगे। तो कल ही हमने डिस्कस किया कि क्या-क्या रिफॉर्म हो सकते हैं, out of the box reform क्या हो सकता है। सबसे पहला रिफॉर्म ये हो सकता है कि आपके जो हाई कोर्ट के जजेस हैं जो बासठ साल की एज में रिटायर हो रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट में रिटायरमेंट की एज पैंसठ साल है, तो आप उनको यहां पर क्या कर सकते हो, यूज कर सकते हो। क्या कर सकते हो, उनको यूज कर सकते हो। दूसरी चीज यहां पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज कर सकते हो, ऑनलाइन। जरूरी नहीं है कोर्ट के लिए सीमेंट गारा सब लगाकर वहां पर कोर्ट बनाओ तभी जाके हियरिंग हो, ठीक है। वहां पर क्या करने कि आप यहां पर ऑनलाइन मैकेनिज्म में शुरू कर सकते हो, क्योंकि जज अभी जो राज्यसभा में बात चल रही थी तो वहां पर किरण रिजिजू जी कहते हैं कि इतने सारे केसेस पेंडिंग हैं, इतनी सारी वैकेंसियां हैं और उसके बाद में भी छुट्टी पर जाना है। और वो ये कहते हैं कि वैकेंसी को फिल करने के लिए हमारे पास में ज़्यादा अधिकार नहीं है। ऐसा कौन कहता है? गवर्नमेंट कहती है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये सब चीज़ें देखनी पड़ेगी कि अल्टीमेट सॉल्यूशन हमें निकालना पड़ेगा, जिससे क्या हो, जिससे ये हो कि जुडिशरी के अंदर में जो लूप होल्स हमें नज़र आ रहे हैं, जुडिशरी के अंदर में जो परेशानियां नज़र आ रही हैं, उनको हम क्या कर सके, सॉल्व कर सके। क्या कर सके, सॉल्व कर सके। तो आई थिंक ये टॉपिक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। जुडिशियल रिफॉर्म से रिलेटेड ये टॉपिक है। कोलेजियम, जजेस की अपॉइंटमेंट, एग्जीक्यूटिव वर्सेस जुडिशरी, ये सब चीज़ें आप कनेक्ट करेंगे और कल वाला जो आर्टिकल है वही इसका क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा। ठीक है, क्या है यहाँ पर, ये इसका सॉल्यूशन हो जाएगा। नेक्स्ट आर्टिकल है आपका, monetary policy is hostage to wage prices. भाई इतनी बार पढ़ाया कि अब तो आप सभी को बिल्कुल समझ में आ चुका होगा, सारी चीजें आ चुकी होंगी समझ में क्या है। मैं ऑलरेडी आपको बहुत बार इसके बारे में इतना डिटेल डिस्कशन हम कर चुके हैं। इन्फ्लेशन और इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए कौन सी पॉलिसी अपनाई जाती है, मॉनेटरी पॉलिसी। और मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर में क्या किया जाता है, रेट को इंक्रीज किया जाता है। क्या किया जाता है, रेट को इंक्रीज किया जाता है, चाहे वो रेपो रेट हो, चाहे रिवर्स रेपो रेट हो, चाहे सीआरआर हो, एसएलआर हो, सबको इंक्रीज किया जाता है। तो हर कोई जो गवर्नमेंट के लेवल पे जो इकोनॉमिस्ट हैं वो ये कह रहे हैं कि जो आप मॉनेटरी पॉलिसी ये करते हो ये एक्चुअल में इन्फ्लेशन को कंट्रोल नहीं करेगी।
ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल नहीं करेगी। इसके पीछे रीजन देखिए, मेंस के अंदर में इस चीज को प्रिपेयर करके रखिएगा, मेंस के लिए, मेंस के लिए इसको प्रिपेयर करके रखिएगा, क्योंकि आरोप यही लगता रहता है कि जब जब आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने जाते हो तब तब क्या होता है, डेवलपमेंट को नुकसान होता है। क्या होता है, डेवलपमेंट को नुकसान होता है। तो ये चीज समझने की कोशिश करिए, क्या है ये चीज समझने की कोशिश करिएगा, ठीक। पार्लियामेंट में जजेस के कंडक्ट को डिस्कस नहीं किया जा सकता। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। कल मैं जब ये न्यूज पढ़ रहा था और मैं जब किरण रिजिजू जी की वो डेफिनेशन देख रहा था, तो वहां पर जजेस के कंडक्ट को डिस्कस नहीं किया जा सकता, यानी कि आप ये नहीं कह सकते हो कि फला फला जज ने ये ये काम किया है, पर्टिकुलर जज का नाम लेके। बट हाँ, आप एज ए जुडिशरी के अंदर में जो इश्यूज हैं उनको आप डिस्कस कर सकते हो। किसी जज के कंडक्ट को आप जब उनके रिमूवल का प्रोसेस चल रहा होगा तभी आप डिस्कस कर सकते हो। थोड़ा सा इस वाले टॉपिक के ऊपर ध्यान दीजिए, मेंस के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। यह कहा जाता है कि इन्फ्लेशन कंट्रोल की हम बात कर रहे हैं। अब इन्फ्लेशन कंट्रोल के लिए हम क्या करते हैं, रेपो रेट को इंक्रीज करते हैं। रेपो रेट वो रेट जिसपे आरबीआई लोन देता है बैंक्स को। अब अगर बैंक्स को जो पैसा मिल रहा है, लोन मिल रहा है, उसके रेट अगर हाई हैं तो फर्दर जो इंटरेस्ट रेट पर किसी चीज़ को सामान देंगे उसको हाई करेंगे। इंटरेस्ट रेट से जो चीज़ें आएंगी, यानी कि क्या होगा, इंटरेस्ट रेट से क्या होगा परेशानी, जो लोन होगा बहुत कम लोग लेंगे, इसके कारण में इन्वेस्टमेंट एंड कंजम्पशन दोनों के ऊपर में क्या पड़ेगा, असर पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, क्लियर, ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो वो इन शॉर्ट इस आर्टिकल में कहने की कोशिश कर रहे हैं कि भारत के अंदर में जो इन्फ्लेशन होता है, महंगाई होती है, वैसे तो आर्टिकल में इन्होंने वेजिटेबल्स का ही दोष दिया है कि वेजिटेबल्स के कारण में होती है, लेकिन मैं इसको अगर बड़े लेवल पर लिखूं, फूड के कारण में होती है, जिसके अंदर में ग्रेन्स भी आ गए, वेजिटेबल्स भी आ गए। ठीक है, अब ये क्यों होता है, क्योंकि इनकी सप्लाई क्या होती है, कई बार कम हो जाती है। <coughs> अब सप्लाई अगर इनकी कम हो गई है, अब सप्लाई कम होने के कई सारे कारण हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बारिश अच्छी नहीं होना, कई बार बारिश का बहुत ज़्यादा हो जाना, हीट वेव्स का हो जाना, ये सारी चीज़ों के कारण में क्या होता है, सप्लाई क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और सप्लाई का ग्लोबल उससे कोई लेना देना डोमेस्टिक लेवल पर देखा जाए तो नहीं है। और वहां पर अगर हम इन्फ्लेशन टारगेटिंग करते हैं, हम ये कहते हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा उठाए गए स्टेप्स के द्वारा इन्फ्लेशन को कंट्रोल करेंगे, तो एक्चुअल में वो इन्फ्लेशन को टारगेट नहीं कर रहा है, दरअसल वो मार्केट के अंदर मनी सप्लाई को कम कर दे रहा है, जिसके कारण में डेवलपमेंट के ऊपर में असर पड़ रहा है।
तो हमें ऐसा एक मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा, ऐसे एक मेथड बनाने पड़ेंगे जिसके कारण में हम ये इंश्योर करें कि हम एक्चुअल में जो देश के अंदर में इन्फ्लेशन हो रहा है, महंगाई हो रही है, हम उसको कंट्रोल करें, रादर देन हम ग्रोथ को हर्ट कर दें, ग्रोथ, ग्रोथ को हम डिस्टॉर्ट कर दें। तो वो इन शॉर्ट कि जो आप सॉल्यूशन है, मान के चलिए किसी को बीमारी है बुखार की, लेकिन आप कह रहे हो कि नहीं भैया तुम्हें पेट दर्द की दवाई देंगे, तो आप भले ही पेट दर्द की दवाई के अंदर में थोड़ा बहुत पैरासीटामोल मिला हो, उस दर्द के कारण उसका बुखार चला जाए, लेकिन एग्जैक्टली आपने दुख-, बुखार को टारगेट नहीं किया है। वो जो बुखार आया है उनको, वो उनके हार्ड वर्क के कारण में आया है। तो आपको उस प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ेगा, रादर देन आप क्या करें, एक ऐसी मॉनेटरी पॉलिसी अपनाएं जो अल्टीमेटली दूसरी और चीज को नुकसान पहुंचा दे। फॉर एग्जाम्पल, भारत में जो इन्फ्लेशन हो रहा है वो क्रॉप के कारण में, वेजिटेबल्स के कारण में हो रहा है, तो उनको आपको कैसे सॉल्व करना है, वहां पर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स क्या लाने हैं, वहां पर क्या-क्या चीजें करनी है, ये इंश्योर करके आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए ये मेथड अपनाएंगे तो अल्टीमेटली हमारे ग्रोथ के ऊपर में असर पड़ेगा। ठीक है, चले तो ये क्या कह रहे हैं कि जो मॉनेटरी पॉलिसी जो बना रही है कमेटी, वो वेज प्राइसेस के क्या है, हॉस्टेज है, यानी कि वेजिटेबल के प्राइसेस बढ़ते हैं, उसके कारण में महंगाई बढ़ती है, और वही कहते हैं कि भाई साहब हम इन्फ्लेशन को अब कंट्रोल करेंगे। ठीक है, चले, और वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। नेक्स्ट आर्टिकल है minimum tax on big businesses. अच्छा, अब ये चीज सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इन बट इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए मॉनेटरी पॉलिसी होती है, फिस्कल पॉलिसी यूज कर सकते हैं, नहीं कर सकते, कभी-कभी कह लो, वैसे नहीं कर सकते, मॉनेटरी पॉलिसी ही अपनाई जाएगी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि ट्रेडिशनली ये कहा गया है, देखिए इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना किसकी जिम्मेदारी है, आरबीआई की जिम्मेदारी है। मनी सप्लाई को क्या करना है, आगे बढ़ाना है, कम करना है, ज्यादा करना है, इससे क्या होगा, मॉनेटरी पॉलिसी होती है। फिस्कल पॉलिसी गवर्नमेंट के लेवल पे होती है, जहां पर घाटा, रेवेन्यू, एक्सपेंडिचर उनकी बात की जाती है। ठीक है, ठीक है, चलिए इस वाले आर्टिकल को देखते हैं, क्या है, minimum tax on big businesses. क्या, minimum tax on big businesses. European Union ने इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया है। यूरोपियन यूनियन की कितनी, 136 कंट्री ने इन अप्रूवल अप्रूवल दे दिया है, इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दिया है किसको, मिनिमम टैक्स को। बहुत सिंपल और सरल भाषा में समझाता हूं। कई सारी कंट्रीज ऐसी होती हैं जो बिजनेस कर रही होती हैं, ट्रेड कर रही होती हैं, और वो क्या करती हैं, जहां पर वो रजिस्टर्ड हैं वहां पर ही वो क्या करते हैं, टैक्स को पे करते हैं, है ना। और कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि जिस कंट्री में वो बिजनेस कर रहे होते हैं वहां से टैक्स से इवेड करने के लिए, बचने के लिए वो क्या करते हैं, अपने प्रॉफिट को शिफ्ट कर देते हैं उन कंट्रीज के अंदर में जहां पर क्या हो, टैक्स ना के बराबर हो, यानी कि टैक्स के लिए वो हेवन के रूप में काम करे।
अब इस चीज से बचने के लिए, इस चीज को रोकने के लिए ओईसीडी ने कहा कि हमें क्या करना पड़ेगा, एक flat rate of, flat rate of 15% हमें जो बड़ी ग्लोबल कंपनीज हैं इनके ऊपर में टैक्स लगाना पड़ेगा, इन मल्टीनेशनल कंपनीज के ऊपर में। ठीक है, क्या इन शॉर्ट ये क्या, कई सारी मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, एमएनसीज, मल्टीनेशनल कंपनीज, जो क्या करती हैं, रजिस्टर्ड किसी दूसरे कंट्री में होती हैं, बिजनेस किसी दूसरी कंट्री में करती हैं। अब टैक्स से बचने के लिए बहुत सारी कंट्री क्या करती हैं, टैक्स को अपने जो प्रॉफिट है उसको क्या करती है, शिफ्ट कर देती है किसी दूसरी कंट्री के अंदर में, उस कंट्री के अंदर में शिफ्ट कर देती है। फॉर एग्जांपल मान के चलिए उन्हीं की एंटिटी है कोई और उसी को पैसा दे देते हैं, बाद में कहते हैं हमें तो जी क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ ही नहीं है, बिल्कुल भी प्रॉफिट हुआ ही नहीं। इससे क्या है, वो बच जाते हैं टैक्स देने से। तो ओईसीडी ये कहता है कि ये जो बड़ी कंपनीज हैं इनके ऊपर में मिनिमम 15% का टैक्स लगाना ही चाहिए, इररेस्पेक्टिव ऑफ देयर बिजनेस, कहां पर वो बिजनेस कर रहे हैं, कैसे बिजनेस कर रहे हैं, क्यों बिजनेस कर रहे हैं। आपको ज्यादा फोकस किसके ऊपर करना चाहिए, 15% के ऊपर में करना चाहिए। ठीक है, जहां पर वो बिजनेस कर रहे हैं वहां पर उनके ऊपर में टैक्स लगाना चाहिए। कितना, 15% का टैक्स। क्योंकि आप अगर देखेंगे वर्ल्ड के अंदर में जो कॉरपोरेट टैक्स है, जैसे एक इंडिविजुअल को इनकम टैक्स देना पड़ता है, ऐसे कंपनी को कॉरपोरेट टैक्स देना पड़ता है। अब आप सभी जानते होंगे इंडिया के अंदर में कॉरपोरेट टैक्स कितना हो चुका है, 22% हो चुका है ना। कितने से कम किया गया है, 30% से, इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करने के लिए। इसके बाद में भी कई सारे कॉरपोरेट क्या करते हैं, अपना प्रॉफिट शो क्या करते हैं, जीरो शो करते हैं। कहते हैं भाई साहब इतना पैसा कमाया, इतना पैसा इधर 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 हर जगह पे क्या किया, खर्च कर दिया है, ऐसे हो गया है, सारी सारी चीजें हो गई है, इस कारण से हमारा तो कोई प्रॉफिट हुआ ही नहीं है। अब जब प्रॉफिट हुआ ही नहीं है तो टैक्स किस पे लगाओगे, है ना। जब प्रॉफिट हुआ ही नहीं है, यानी कि जब अगर बैलेंस शीट आप उनकी देखोगे तो बैलेंस शीट के अंदर में क्या कह देंगे कि हमारा तो कोई भी टैक्स लगा ही नहीं है, मतलब क्या ना हमारा तो कोई प्रॉफिट हुआ ही नहीं है, तो टैक्स कैसे लगाओगे। ठीक, रजिस्टर कहीं और, गूगल कहाँ की कंपनी है, यूएस की है, फ्लिप, अमेजन कहाँ पर रजिस्टर्ड है, तो लेकिन ये बिजनेस इंडिया में क्यों कर रहे हैं, ऐसा कैसे पॉसिबल नहीं है, ऐसा कैसे इम्पॉसिबल है। ठीक है, ठीक है, तो प्लीज़ याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। भाई मैं किसी को कुछ नहीं दे रहा हूँ, मैं तो देखो मेरे हाथ दोनों यहाँ पर है, सरेंडर, ठीक है, <laughs> मेरे को नहीं पता कहाँ से हो रहा है कैसे हो रहा है। ठीक है, तो मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि प्रॉफिट जीरो शो करते हैं और प्रॉफिट जीरो शो करने के कारण में वो टैक्स देने से बच जाते हैं। तो इससे ब-, हटाने के लिए ओईसीडी ने मैकेनिज्म लेकर आए कि ग्लोबल टैक्स लगाना चाहिए, 15% ऑफ टैक्स लगना ही चाहिए इन बड़ी जाइंट कंपनीज के ऊपर में। और उसके ऊपर में आईएनसी ने, मतलब क्या ना आईएनसी कह रहा हूँ, यूरोपियन यूनियन ने इन प्रिंसिपल वहाँ की यूरोपियन यूनियन की क्या है, 136 कंट्रीज है, उन्होंने क्या किया, अप्रूवल दे दिया है। ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। नहीं नहीं, अरे गूगल क्यों को तो मोनोपोली के कारण में लगा है, उसके प्रॉफिट के कारण में नहीं लगा है। ठीक है, ठीक है, क्लियर, ठीक है, क्लियर है। तो members of European Union last week agreed in principle to implement a minimum tax of 15% on big businesses. ठीक है, ईयू मेंबर्स ने कहा है कि हम जो ओईसीडी का जो आपका दो पिलर है जिसके अंदर वो कहते हैं कि ऐसा एग्रीमेंट बनाया जाए जो बड़ी बड़ी कंपनीज के ऊपर में मिनिमम कुछ टैक्स लगाए ही, मिनिमम रेट ऑफ टैक्स लगाए, उसको उन्होंने इंप्लीमेंट करने के लिए क्या किया है, 15% टैक्स लगाया है। ठीक है, ठीक है। अब यहाँ से एक और चीज़ है, बहुत बड़ी परेशानी ये है, अगर आप ऐसे टैक्स लगाओगे तो जो कंपनीज हैं वो उन कंट्रीज के अंदर में इन्वेस्ट करने से पीछे हटेंगी। यही तो एक रीज़न है भारत ने अपना कॉर्पोरेट टैक्स क्या किया है, कम किया है, कि वो एफडीआई को अट्रैक्ट कर सके, कंपनीज को अट्रैक्ट कर सके, जिससे वो आके वहाँ पर क्या करें, इन्वेस्ट करें। लेकिन अगर ऐसे टैक्सेस और लगाने लगेंगे, ठीक है, अगर भारत भी ऐसे प्रकार के टैक्सेस लगाने लग जाएगा तो आने वाले समय में जो इन्वेस्टमेंट है वो क्या होगी, कम होगी, एफडीआई क्या हो जाएगा, धीरे धीरे कम हो जाएगा देश के अंदर में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आर्टिकल है आपका कार्बन मार्केट्स। भारत की पार्लियामेंट ने एनर्जी कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल क्या है, पास किया है, और ऑपोजिशन ने इसका विरोध किया, लेकिन उसके बाद में भी इसको पास कर दिया गया है। तो ये क्या है, देखिए कार्बन मार्केट, क्योंकि ये एनर्जी कंजर्वेशन अमेंडमेंट बिल जो है ये क्या कर रहा है, कार्बन मार्केट बनाने की बात करता है। क्या करता है, कार्बन मार्केट बनाने की बात करता है। तो कार्बन मार्केट क्या होता है, मैं बहुत सरल भाषा में आपको समझाऊँगा। कार्बन, ठीक है, मार्केट बनाने की बात ये कर रहे हैं, तो वो इन शॉर्ट ये कहना चाहते हैं कि ऐसी मार्केट जहाँ पर आप कार्बन को क्या कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ए पर्सन है, वो ये चाहते हैं, उनको ये आ, उनको ये कहा गया है कि भाई आप ज़्यादा से ज़्यादा कितना, दो यूनिट ऑफ कार्बन क्या कर सकते हो, एमिट कर सकते हो। और जो बी कंपनी है उसको ये कहा गया है कि आप चार यूनिट ऑफ कार्बन क्या कर सकते हो, एमिट कर सकते हो। अब जो ए कंपनी है उसने कार्बन एमिशन कितना कर लिया, तीन यूनिट कर लिया है। ये परेशानी है, यानी कि उनके पास सर्टिफिकेट है एक एक्स्ट्रा यूनिट को क्या करने का, मतलब एक एक्स्ट्रा यूनिट उन्होंने क्या किया, एमिशन किया है। और जो बी कंपनी है जिसको चार यूनिट क्या करना था, एमिशन करना था, उन्होंने कितना, सिर्फ एक ही यूनिट एमिशन किया, तीन यूनिट का उनके पास में क्या रह गया, रिमेनिंग रह गया। क्या है, रिमेनिंग रह गया। तो ये जो कार्बन सर्टिफिकेट्स है, इनका एक्स्ट्रा, इनका बचा हुआ, इसको ट्रेड किया जा सकता है मार्केट के अंदर में।
ये क्या करेंगे, एक यूनिट इनसे खरीद लेंगे, जिससे क्या होगा, इस कंपनी को बेनिफिट क्या मिल रहा है कि अपने कार्बन के एमिशन को कम करने के लिए इसको मॉनेटरी बेनिफिट मिल रहा है। और यहां पर क्या हो रहा है, इनको पेनल्टी देनी पड़ रही है अपने एक एक्स्ट्रा यूनिट को खर्च करने के लिए, किसको, पैसा देकर। इससे क्या होगा, आप अल्टीमेटली कार्बन कम करने के लिए कंपनीज को क्या करोगे, मोटिवेट करोगे। तो ये है कार्बन मार्केट। अलग-अलग प्रकार से काम करती है, हर जगह पर अलग-अलग तरीके से काम करने का तरीका होता है, ठीक है। तो इन शॉर्ट ये एक इन प्रिंसिपल काम करने का तरीका है, ठीक है। तो इसके साथ सबसे बड़ा इशू ये है कि अगर हम कार्बन मार्केट को एस्टेब्लिश कर देंगे तो एक्चुअली में ये जो इनिशिएटिव था, इनिशिएटिव क्या था कि कार्बन का एमिशन को कम करना है, उसको क्या करेगा, ये हिंडर करेगा। कंपनीज बल्कि ये क्या करेंगी, कंपनीज बल्कि क्या करेंगी कि अपना कार्बन के एमिशन को वो बढ़ाती ही रहेंगी, जैसे ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन हो रहा है, लेकिन वो क्या करेंगे, जो एक्स्ट्रा कार्बन है उसके लिए दूसरी कंट्री के अंदर में या दूसरी कंपनी से क्या करेंगे, सर्टिफिकेट कार्बन का परचेस कर लेंगे। तो यानी कि जो एक्चुअल जो इनिशिएटिव है कार्बन एमिशन को कम करना, ये उसको क्या करेगा, हिंडर करेगा, ठीक है, पहली चीज। दूसरा इशू और भी है, दूसरा इशू ये है कि दूसरे देशों के अंदर में जो ऐसे मार्केट बनाने की बात की गई है, वो बिल कौन लेकर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट लेकर आती है। लेकिन भारत में कौन लेकर आया, मिनिस्ट्री ऑफ पावर लेकर आई है, ठीक है। तो ये भी क्या है, इसके ऊपर में भी ऑपोजिशन को बहुत सारी क्या थी, परेशानी थी कि ये क्यों लेकर आए। दूसरा उन्होंने कहा कि ये जो मार्केट के अंदर में सर्टिफिकेट कौन प्रोवाइड कराएगा, कौन रेगुलेट करेगा, सर्टिफिकेट की चेकिंग कैसे होगी, इन सब चीज़ों को लेकर बिल अभी क्लियर नहीं कर रहा है, क्लेरिफिकेशन नहीं है। इस कारण से अपोजिशन ने क्या किया है, विरोध किया है। लेकिन इन शॉर्ट कार्बन मार्केट आप समझिए, कार्बन मार्केट यही है कि आप क्या करना, जिसके पास में एक्स्ट्रा कार्बन का एमिशन हो गया वो ऑफसेट कर सकते हैं किसी दूसरी कंपनी के साथ में ट्रेड करके, ठीक है, क्लियर है। तो ये है कार्बन मार्केट, ठीक है, कार्बन मार्केट। तो कार्बन मार्केट क्या है आप यहां पर देख सकते हैं, क्योंकि ये क्या है, पेरिस एग्रीमेंट 2015 में जो हुआ था उसका आर्टिकल 6 ये कहता है use of international carbon market by countries to fulfil their nationally determined contribution to keep global warming within 2%। अब एक और चीज समझिएगा कि इंडिया के अंदर में अभी हम बात कर रहे हैं कार्बन मार्केट स्टैब्लिश करने की, ऐसे ही कंट्रीज भी आपस में क्या कर सकती हैं, डील कर सकती हैं। मान के चलो यूएस की कोई कंपनी है, और वो क्या कर रही है, वहाँ पर उसको ये नजर आता है कि हाँ भाई ये, ये इतना मेरा एमिशन हो गया, तो उसको भी क्या कर सकता है, वो भी परचेस कर सकता है, यानी कि कंट्रीज के बीच में ट्रेड ऑफ हो सकता है। इससे एक और परेशानी होगी कि डेवलप्ड नेशन जिनके पास पैसा बहुत ज़्यादा है वो ट्रेड ऑफ कर सकते हैं डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर में भी, ठीक है, ये भी एक बहुत बड़ा इशू हो सकता है, ठीक है। बाकी इसके फायदे ही फायदे हैं। ये क्या है, ट्रेडिंग सिस्टम जहां पर कार्बन क्रेडिट को या अलाउंसेस को आप क्या कर सकते हो, खरीद और बेच सकते हो। कार्बन क्रेडिट क्या है, एक तरीके का ट्रेडेबल परमिट है। यूएन के स्टैंडर्ड के हिसाब से देखा जाए तो एक यूनिट किसके इक्वल है, one ton of carbon dioxide, ठीक है, एक unit one ton of carbon dioxide होता है, ठीक है, क्लियर। किसी को कोई डाउट दोनों के बीच में? ये पूरा का पूरा चलेगा तो कार्बन का इस तरीके से काम होगा, ये चीज़ इसमें देखी गई है। तो आज के लिए इतना ही, और आज क्वेश्चंस नहीं ऐड है, ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और आज सेशन को एंड करते हैं। ये अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए 2024 के अंदर में अगर आप यूपीएससी की तैयारी के बारे में सोच रहे हो तो ये फाउंडेशन बैच आपके लिए है। अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको 2024 के लिए तैयारी के लिए पूरा का पूरा कोर्स मिल रहा है। आप सभी इसके अंदर में ज्वाइन करिए, ठीक है, ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है। नहीं एक ही है, मैंने यूनिट एक एग्जांपल दे दिया, आप कार्बन क्रेडिट बोल लो, जो मर्जी कहे वो बोल लो, ठीक है। तो कोड क्या यूज़ करना है, लेकिन P R T live code ही यूज़ करना है। 2024 के लिए जो तैयारी करने की सोच रहे हैं उनके लिए है, ठीक है। लक्ष्य जी बहुत सिंपल सा तरीका है, आप ये चीज़ समझने की कोशिश करिए। मॉनिटर आपको रजिस्टर करना पड़ेगा कि कहाँ पर कितना हो रहा है एमिशन, फिर उसके बाद में चेकिंग होगी, सारी की सारी चीज़ें होती हैं। कल वाला जो कोट मैंने आपको दिया उसका ये मतलब है, इन शॉर्ट ये समझो कि सही समय आ चुका है अब एक्शन लेने का, लेकिन आप उस अपॉर्चुनिटी को यूज़ इसलिए नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपने अपने कान बंद रखे हैं, लाइट जला नहीं रखी, आंखें बंद कर रखी हैं, इस कारण से आप जो अपॉर्चुनिटी है उसको यूज़ नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। चलें, तो आप इंस्टाग्राम पर कनेक्ट करिए, ट्विटर पर कनेक्ट करिए, टेलीग्राम पर कनेक्ट करिए, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अपने सेशन ऐसे ही रहेंगे, प्रीलिम्स और मेंस दोनों को काउंटर करते हुए, दोनों को देखते हुए अपने सेशन ऐसे ही रहा करेंगे। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।